Nios class 10th social science के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी क्वेश्चन आपसे मिस ना हो जाए। मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि आप सभी को एसएसटी में यानी कि Social Science में पास होने के लिए जो मार्किंग स्कीम दी गई है वो है क्या। टोटल जो थ्योरी एग्जाम आता है, आप क्वेश्चन पेपर पर लिखा देखोगे कि 100 मार्क्स का आएगा, लेकिन इस 100 में से 20 मार्क्स टीएमए को दे दिया जाता है, बच गए आपके 80 मार्क्स। आप सभी को 80 में से 33% लेकर आना होता है और 80 का 33% हुआ 26 मार्क्स, यानी कि आप सभी को Social Science में पास होने के लिए सिर्फ 26 नंबर लेकर आना है। और ये इतना आसान है, मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपके पासिंग मार्क्स से ज़्यादा आपके 70 टू 80% आएंगे। एक नज़र हम सिलेबस पर डाल लेते हैं। पूरे सिलेबस में टोटल 27 चैप्टर्स दिए गए हैं। इन सभी चैप्टर्स में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है वो पॉलिटी का चैप्टर है। फर्स्ट चैप्टर से लेकर 8 चैप्टर में से आप सभी एग्जाम में 20 मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। इसके बाद आप सभी का जियोग्राफी का चैप्टर है, आप उसको स्किप कर सकते हो, अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप उसको ही पढ़ लेना। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका है वो होता है 15 से स्टार्ट, 15 से लेकर 27 तक। ये आप सभी के पॉलिटी के चैप्टर है। इनमें से एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ही आता है। तो कोशिश ये करना कि जो एंड के पॉलिटी, जिसको हम पॉलिटिकल साइंस, राजनीतिक विज्ञान कहते हैं, जिसमें प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट, गवर्नर, इनके पावर्स क्या होते हैं, हम इन चीज़ों को पढ़ते हैं। तो आप इन चैप्टर्स को थोड़ा सही से पढ़ना। आज के इस वीडियो के अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, प्रीवियस 5 सालों के क्वेश्चन पेपर उठाऊंगा और आप सभी के जितने भी चैप्टर्स 27 चैप्टर दिए गए, इन सभी चैप्टर से ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मर्ज कर कर टोटल 56 क्वेश्चन आपको समझाने वाला हूं। एक से लेकर 56 क्वेश्चन तक आपको एक एक करके समझना है और इन्हीं क्वेश्चंस में से आपके एग्जाम में या तो डायरेक्ट या तो इनडायरेक्ट आपसे पूछे जाने वाला है। आप सभी को क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट को समझना है, एग्जाम में बनाकर आ जाओगे, गारंटी मैं देता हूँ एग्जाम में आपका हाथ नहीं रुकेगा। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, अपने फर्स्ट क्वेश्चन से लेकर एंड तक समझते हैं। पूरे चैप्टर्स के साथ साथ प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चंस भी इसमें कवर हो जाएंगे। चलिए कॉन्सेप्ट को समझना स्टार्ट करते हैं। आते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन।
Hindi medium वाले इस तरफ देखें और English medium वाले अपने इस तरफ नोट्स में देखते चले। मैं एक एक करके सभी क्वेश्चंस को एक्सप्लेन कर दूंगा। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, फोर्टीन्थ नवंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी कि fourteenth November is celebrated as which one of the following days in our country. Bharat सरकार के द्वारा फोर्टीन्थ नवंबर को कौन से डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा यानी कि डिक्लेरेशन की गई है। देखो, फोर्टीन्थ नवंबर को भारत के first prime minister Pandit Jawaharlal Nehru ji का जन्म हुआ था और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को बच्चों से बहुत प्रेम था, इसी वजह से उनको नेहरू चाचा के नाम से भी जाना जाता था। इसीलिए भारत सरकार के द्वारा फोर्टीन नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की और हर साल भारत के अंदर फोर्टीन नवंबर को बाल दिवस यानी कि चिल्ड्रंस डे के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद आता है हमारा सेकंड क्वेश्चन जो कि एमसीक्यू क्वेश्चन ही है। अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पारंपरिक वनवासी अधिनियम, वन अधिकार मान्यता अधिनियम निम्नलिखित वर्षों में से किस वर्ष में पारित हुआ था?
यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि जो एसटी कम्युनिटी के लोग हैं उनके लिए एक एक्ट बनाया गया था, उनके लिए एक कानून बनाया गया था। तो सरकार के द्वारा वो कानून कब बनाया गया था? यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से जो राइट ऑप्शन है वो है 2006, यानी कि 2006 में जब भारत के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे उस टाइम पे अनुसूचित जनजाति एक्ट यानी कि scheduled tribes and other traditional forest dwellers act जो है एक्ट को पास किया गया था इंडियन पार्लियामेंट के अंदर। क्लियर है? ये जो एमसीक्यू क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए हैं। इस बार जो क्वेश्चन आएगा इनका फॉर्मेट यही रहेगा, बट आपने अगर चैप्टर्स को पढ़ा हुआ है या कॉन्सेप्ट को समझा हुआ है तो एक भी क्वेश्चन आप छोड़ कर मत आना। एमसीक्यू क्वेश्चंस में अगर आपको सही आंसर इसका पता है तो डायरेक्ट उसका आंसर लिखिए, अगर नहीं पता है तो थोड़ा सा गेस कीजिए, देन उसका आंसर दे दीजिए, क्या पता वो ठीक हो जाए। इसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन आता है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसका सबसे कम लिंगानुपात है? यानी कि according to the census 2011 which one of the following state has the lowest sex ratio, यानी कि भारत के ऐसा कौन सा राज्य है, यानी कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिस स्टेट के अंदर महिलाओं की संख्या तो कम है बट पुरुषों की संख्या ज़्यादा है, यानी कि मेल ज़्यादा है और फीमेल कम है। तो इन चारों राज्यों में सबसे नंबर वन पे आता है हरियाणा। हरियाणा का जो सेक्स रेशियो है वो काफ़ी कम पाया जाता है, क्योंकि वहाँ पे अगर फीमेल्स आठ सौ है तो पुरुषों यानी कि मेल की संख्या वहाँ पे वन थाउजेंड है, तो सेक्स रेशियो वहाँ पे कम है। एंड इसके बाद आता है फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था? यानी कि जो कांग्रेस पार्टी है इसका सबसे पहला प्रेसिडेंट कौन था, जिसको हम अध्यक्ष कहते हैं। आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं। अगर आपने इंडियन मूवमेंट वाला चैप्टर पढ़ा हो तो उस चैप्टर में साफ बताया गया है उमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस पार्टी के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को 1885 में बनाया गया था। उस टाइम पे भारत के अंदर कोई और पार्टी नहीं हुआ करती थी। कांग्रेस पार्टी पूरे भारत, कांग्रेस पार्टी पूरे नेशनल लेवल पे काम कर रही थी, सभी लोगों को कांग्रेस पार्टी में जोड़ने का काम कर रही थी। इसलिए जब इसको 1885 में बनाया गया तो उमेश चंद्र बनर्जी इसके प्रेसिडेंट बने और इसको बनाने वाले कौन थे, ए ओ ह्यूम। ये एक अंग्रेज था जिसने कांग्रेस पार्टी को बनाया था। इसके बाद उमेश चंद्र बनर्जी इसके प्रेसिडेंट बने थे। तो मेल यानी कि पुरुषों में जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के वो था उमेश चंद्र बनर्जी, और फीमेल में जो कांग्रेस पार्टी के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे वो थे एनी बेसेंट। एनी बेसेंट भारतीय कांग्रेस पार्टी की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। आई होप आपको ये समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि इनको आपको अच्छे से समझना है, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ करना नहीं होता, वन मार्क्स में आता है ये क्वेश्चन तो आपको सीधे वन मार्क्स इसके मिल जाते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना होता है कि एमसीक्यू क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आना, नहीं भी आता है तो कुछ ना कुछ लगा कर आना है। फिफ्थ क्वेश्चन है, जैसे जैसे हम भूमध्य रेखा के निकट जाते हैं तापमान के संदर्भ में निम्न में से कौन सी स्थिति सही है। देखो ये बोल रहा है कि which of the following conditions regarding temperature is when one moves towards the equator. अगर आपने ज्योग्राफी का चैप्टर पढ़ा हुआ है तो उसमें हमने देखा है कि किस तरीके से जब हम इक्वेटर के सामने जाते हैं तो क्या होता है कि तापमान जो होता है वो बढ़ता चला जाता है, क्योंकि जो सनलाइट यानी कि जो सूरज की रोशनी है वो डायरेक्ट ही आ रही होती है, जिसकी वजह से जो तापमान है वो बढ़ता चला जाता है। इस तरह से इक्वेटर के पास जाने से क्या होता है, जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाता है, यानी कि तापमान बढ़ जाता है। और जैसे हम इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा से दूर जाएंगे तापमान क्या होगा, घटता चला जाएगा। बट क्वेश्चन में पूछा गया जैसे हम इसके पास यानी कि निकट जाते हैं तो क्या होता है, तो आपको बताना है बढ़ता है। अगर पूछा जाता है कि हम दूर जाते हैं तो हम बताएंगे घटता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किया गया था, यानी कि in which of the following years were the Indian states reorganised on linguistic basis. यानी कि भारत में हुआ क्या, जब भारत 1947 में आज़ाद हुआ उस टाइम पे ही लैंग्वेज को लेकर बैरियर खड़े हो गए थे कि भारत का नेशनल लैंग्वेज क्या होगा, भारत में एक नहीं अनेक भाषाएं बोली जाती है। इसके बाद 1950 में ये डिसाइड किया गया कि हिंदी की जो देवनागरी की लिपि है भारत में ये राजभाषा होगी, राज्य इसको अपना सकते हैं, और इंग्लिश जो है इसको ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में यूज़ किया जाएगा, यानी कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा इंग्लिश को ही यूज़ किया जाएगा। कितने सालों तक, 15 यानी कि 15 सालों तक इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया, लेकिन कोई नेशनल लैंग्वेज यानी कि राष्ट्रीय भाषा नहीं बनाया गया। उसके बाद 1953 में, उसके बाद 1953 के अंदर लोगों के द्वारा ये डिमांड की गई जो लोग बोलते हैं उसी के बेस पे अलग-अलग राज्य बना दिया जाए। और सबसे पहले तेलुगु बोलने वाले लोगों ने तेलुगु भाषा के आधार पर एक नई स्टेट बनाने की डिमांड की गई। अब जब ये नहीं बनाया जा रहा था तो आंदोलन भी किए गए, मामला बहुत ज़्यादा ही गंभीर होता चला जा रहा था। और जो आंदोलन कर रहे थे उनका एक लीडर था रामुल्लू सीरीपोट्टी, इनका नाम था ये, और इन्होंने अनशन किया, लगभग 52 दिनों के बाद इनकी डेथ हो गई। तो मामला बहुत ज़्यादा गंभीर हो गया। और फाइनली 1953 में जब डिमांड उठी तो भारत का पहला स्टेट जो लैंग्वेज के बेस पे बना है वो कौन था, आंध्र प्रदेश। कौन था, आंध्र प्रदेश। इसके बाद अलग-अलग भाषाओं के आधार पर जैसे कि पंजाब बना, हरियाणा बना, गुजरात बना, महाराष्ट्र बना, अलग-अलग स्टेट बनते चले गए। तो इस तरह के जो सबसे पहला स्टेट है वो 1953 में बना। क्लियर है। इसके बाद धीरे-धीरे सारे स्टेट्स बनते चले गए। सबसे पहले स्टेट कौन सा बना, आंध्र प्रदेश बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में भारतीय संसद में निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा अधिनियम पारित हुआ था, यानी कि in which of the following years free and compulsory education act was passed in Indian parliament. देखो इंडियन पार्लियामेंट यानी कि भारतीय संसद, जिसका काम होता है देश के लिए कानून बनाना, तो इसके अंदर कब 2009 में एक एक्ट पारित किया गया और इस कानून का मतलब था सभी जो 6 से लेकर 14 साल के बीच में हैं इन सभी को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाएगा, यानी कि एजुकेशन का सारा खर्चा सरकार उठाएगी। और इस कानून को 2009 में पारित किया गया था और फाइनली 1 अप्रैल 2010 से ये सभी भारत के राज्यों के अंदर लागू हो गया था। लेकिन आपसे पूछा गया है ये कब अधिनियम पारित किया गया था संसद में, तो आपको बताना है 2000।
नौ, यानी कि 2009 में इसको संसद के अंदर पेश यानी कि पारित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जर्मनी, ऑस्ट्रिया तथा इटली ने निम्न में से किस वर्ष में ट्रिपल अलियांस पर हस्ताक्षर किए थे? यानी कि Germany, Austria and Italy signed the triple alliance in which of the following years. आपको इसमें यह बताना है कि इन तीनों कंट्री के द्वारा फ्रेंडशिप यानी कि अपनी दोस्ती के लिए एक एग्रीमेंट की गई थी, एक कॉन्ट्रैक्ट किया गया था, वो किस ईयर में किया गया था? तो 1882 में किया गया था। इन चारों ऑप्शन में ये राइट ऑप्शन है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर फर्स्ट होने से पहले सभी कंट्रियां आपस में फ्रेंडशिप की कॉन्ट्रैक्ट कर रही थी, ताकि जब युद्ध हो, जब लड़ाई हो, तो ये आपस में मिलकर अपने दुश्मनों को हरा सके। नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन है, एक व्यक्ति को निम्न में से कौन सी आयु तक आम चुनाव में मतदान करने के योग्य बनाती है? यानी कि which of the following age enables a person to cast her his vote in general election. Bharat के अंदर 18 साल की उम्र डिसाइड किया गया है, यानी कि अगर 18 प्लस आपकी एज हो गई है तो आप वोट दे सकते हो। और ये एज पहले 21 हुआ करती थी, जिसको घटाकर 18 कर दिया गया। और ये आपको पता है कि वोटर लिस्ट में हमारा नाम होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड हमारे पास होना चाहिए, और 18 साल से हमारी एज कंप्लीट हो गई है तो हम वोटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सबसे गंभीर समस्या है जो कृषि को प्रभावित करती है? यानी कि which of the following is the most serious problem that affect agriculture. यानी कि इन चारों में से सबसे ही गंभीर मुद्दा कौन सा है जो हमारी एग्रीकल्चर को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है? इसमें मृदा अपरदन यानी कि सोइल एरोजन, दैट मीन्स जब उसकी फर्टिलाइजर सिस्टम खत्म हो जाता है, जब उसकी उपजाऊ शक्ति उसमें ख़त्म हो जाती है, तो समझ लो कि वह भूमि बंजर बन जाती है, फिर वहाँ पे कोई क्रॉप्स नहीं निकल सकते। इसलिए मृदा अपरदन यानी कि जो फर्टाइल लैंड है या मिट्टी के जो उपजाऊ शक्ति है वही ख़त्म हो जाए तो उस भूमि का कोई यूज़ नहीं रह जाता, उस लैंड का कोई यूज़ नहीं। इसलिए मृदा अपरदन सबसे ही ज़्यादा गंभीर समस्या है। क्लियर है यहाँ पे? तो इस क्वेश्चन में टोटल मैंने आपको 10 एमसीक्यू क्वेश्चंस बताए हैं, जो जो पिछले साल आए हुए हैं इसी फॉर्मेट में इस साल भी आएंगे, बस आपको उनका आंसर पता होना चाहिए। अगर आपको उसका आंसर नहीं भी पता तो कोशिश ये कीजिए, पहले ये ढूंढिए कि क्या नहीं हो सकता है, जो नहीं हो सकता है उसके आगे कट लगाइए, देन बचेंगे दो ऑप्शन, क्योंकि दो पहले ऑलरेडी आप कट कर चुके हो, जिसकी पॉसिबिलिटी है नहीं है तो हो ही नहीं सकता। देन दोनों में से कंपैरिजन कीजिए और इस किसी एक को लगा दीजिए भाई, देन रिजल्ट आएगा तो देखा जाएगा, बट छोड़ कर नहीं आना। क्लियर है? तो यहाँ तक हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। चलिए अब आते हैं अपने हम इलेवेंथ यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण के पहले की दशा का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the conditions of Italy before its unification. यानी जब इटली का एकीकरण नहीं हुआ था उससे पहले की कंडीशन आपको बताना है, और एकीकरण हो गया था तो क्या चेंजेस आए थे। सबसे पहले आपको ये कॉन्सेप्ट समझना होगा कि इटली का ये पूरा यूनिफिकेशन का मामला है क्या। आप इस मैप को देखिए, ये मैप है यूरोप का। जैसे एशिया के अंदर भारत आता है, वो भी साउथ एशिया में, सेम इसी तरीके से आप इस यूरोप का मैप देखोगे तो इस जगह पे इटली आता है। इटली का जो नेबर कंट्री है वो ऑस्ट्रिया है, स्विट्जरलैंड है और भी कुछ कंट्रीज है। बट हुआ क्या, नाइनटीन सेंचुरी से पहले इटली छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो गया था और इटली में टोटल सेवन स्टेट हुआ करते थे और सभी स्टेट्स का अपना एक राजा हुआ करता था और सभी राजा चाहते थे कि भाई इटली ऐसे ही बना रहे, यानी कि अलग अलग रहे। लेकिन सभी लोग चाहते थे कि इटली पूरा एक बन जाए। आप जरा खुद सोचो, अगर हम इंडिया की ही बात करें, अंग्रेज़ों के द्वारा पूरे भारत को टुकड़े टुकड़े बांट दिए जाते और सभी स्टेट अलग अलग हो जाते, अपना अपना देश बना लेते, तो ऐसे में जो हमारी एकता है, जो यूनिटी है, वो कहाँ से रह पाती। इसलिए पूरा भारत एक हुआ, भारत में स्टेट 28 हुए, नेशनल टेरिटरी हुए और पूरा भारत एक बनकर आज तक चला आ रहा है। लेकिन इटली के अंदर क्या हुआ, सभी स्टेट अलग अलग थे, उनका अपना कानून, अपना संविधान था, एक स्टेट दूसरे स्टेट की बात नहीं मानता था, सभी अलग अलग थे। तो मुद्दा यहाँ पे ये आया कि इन सभी स्टेट को एक करना है जो कि अभी अलग अलग हुए पड़े हैं। और ऐसा अक्सर होता है जब दो लोगों के बीच में लड़ाई हो रही हो तो तीसरा मजा ले जाता है। सेम इसी तरीके से इटली के पड़ोसी देश ऑस्ट्रिया चाहता था कि इटली ऐसे ही डिवाइडेड रहे, बट इटली के बगल में है सार्डिनिया, ये चाहता था नहीं इटली यूनिफिकेशन हो जाए, यानी कि इटली एकीकरण, यानी कि इटली के जो स्टेट है वो सभी एक हो जाए। तो दोनों इसके पड़ोस में ही हैं और दोनों के जो विचार हैं वो अलग अलग हैं। ऑस्ट्रिया कभी नहीं चाहता था कि इटली एक बन पाए, इसलिए नाइनटीन सेंचुरी यानी कि 1830 के आसपास इटली का एकीकरण की जो बात है वो स्टार्ट हो गया, क्योंकि 1815 में ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना के अंदर एक डिसीजन लिया गया जिसके तहत यूनिफिकेशन की बात की गई, क्योंकि नेपोलियन बोनापार्ट 1815 में हार गया था, अब इसका कोई इन्फ्लुएंस नहीं रहा था और इटली के ज़्यादातर पार्ट पे ऑस्ट्रिया, फ्रांस, इन सबका राज हुआ करता था। जैसे कि ऑस्ट्रिया हो गया, स्पेनिश बोर्बन फैमिली हो गए, इन्हीं सबका राज हुआ करता था। पोप भी कंट्रोल क्या करता था पप्पल स्टेट को। तो इस तरीके से जितने भी यहाँ पे स्टेट्स थे वो सभी डिवाइडेड थे। इसके बाद हुआ क्या, इटली का एक ऐसा नेता जो पूरे इटली को एक करना चाहता था, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि पूरा हमारा देश टूट कर रहे, बटा रहे, पूरा इटली एक बन जाए। इसके लिए 1831 में यानी कि 1831 में यंग इटली नामक एक संगठन बनाया गया जोसेफ मेजनी के द्वारा, और इसने ये कहा कि अगर देश के अंदर क्रांति लानी है तो क्रांति का नेतृत्व यानी कि जो लीडरशिप है वो नवयुवकों यानी कि जो देश के यूथ है उनके हाथ में दे दो, अपने आप क्रांति सफल हो जाएगी, क्योंकि यूथ जो होते हैं उनके अंदर एनर्जी होती है। इसलिए इटली को एकीकरण करने में जो सबसे महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन रहा वो जोसेफ मेजनी का रहा। और सभी इटालियन स्टेट में जिसने सबसे पहले यूनिफिकेशन यानी कि एकीकरण की बात की वो था सार्डिनिया पिडमोंट। आगे चल के इटली की समस्या को काउंट कावूर ने दुनिया भर की समस्या बताई और आगे चल के ये इंटरनेशनल प्रॉब्लम बन चुकी थी। और इसके बाद इटली के एकीकरण में गैरीबोल्डी ने भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया। तो इस तरीके से इटली को पूरा एक देश बनाने में जो पहले टूटे हुए थे उनको एक करने में तीन लोगों का कंट्रीब्यूशन था। पहला था Joseph Mazzini, second count Cavour और तीसरा था गैरीबोल्डी। तो इस तरीके से इन तीनों का कंट्रीब्यूशन रहा और इन तीनों का नाम आपको पता होना चाहिए। और देखते ही देखते सभी स्टेट एक होते चले गए, जैसे कि लोवांडी पहले मिला, उसके बाद सार्डिनिया आपस में मिल गए, यानी कि जो पहले इटली डिवाइडेड था वह पूरा एक हो गया सेकेंड अप्रैल 1860।
को और 1871 में रोम को इटली का कैपिटल बना दिया गया, जो कि आज तक इसका कैपिटल है। और फाइनली दुनिया भर के अंदर ये डिक्लेयर कर दिया गया कि इटली अब एक है और 1871 में इसका डिक्लेरेशन काउंट काबूर के द्वारा किया गया। और इटली की एकता जो चाहता था सबसे पहले वो नेपोलियन भी चाहता था। तो इस तरीके से इटली एक बन गया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। इटली की एकीकरण के बारे में मैंने आपको अपने एक वीडियो के अंदर बताया हुआ है, उस वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहो तो उस वीडियो को भी देख सकते हो, क्योंकि इसमें आपको मैंने सारे पॉइंट्स बता दिए हैं, उसके अंदर मैंने आपको मैप के द्वारा भी बताया हुआ है। तो इसमें आपको सिंपल ये बताना है, इटली जो टोटल सात राज्यों में बटा हुआ था, इन सातों राज्यों को एक करना था, लेकिन ऑस्ट्रिया चाहता था कि इटली एक ना हो, यानी कि इसका यूनिफिकेशन, इसका एकीकरण ना हो, और सार्डिनिया चाहता था कि नहीं भाई एकीकरण हो। तो इसके लिए क्रांति हुई, क्रांति का लीडरशिप जोसेफ मेजनी ने किया, आगे चल के काउंट कावूर और गैरीबाल्डी, इन तीनों के द्वारा कंट्रीब्यूशन दिया गया। और फाइनली सेकेंड अप्रैल 1860 को इटली एक नेशन स्टेट बना और 1871 में काउंट कावूर के द्वारा इटली का यूनिफिकेशन फाइनली कर दिया गया। तो इस तरीके से इटली पूरा एक बन गया जो अलग अलग राज्यों में बटा हुआ था। बस आपको ये घटना याद रखनी है और सारे पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पे बताया, इन पॉइंट्स को एक बार इसमें सिंपल लर्न कर लेना है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the making of United Nations Organisations after the Second World War. आपको इसमें सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो यूएनओ बनाया गया, ये कब और कैसे बनाया गया, इस पूरी घटना के बारे में बताना है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ पूरी इस घटना को एक कहानी के द्वारा, ताकि आप आसानी से आंसर्स भी दे पाओ। देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना होगा, 1939 से लेकर 1945 तक दुनिया भर के अंदर वर्ल्ड वॉर सेकंड लड़ा गया। वर्ल्ड वॉर सेकंड के अंदर दो ग्रुप थे, पहला था एक्सिस पावर और दूसरा था अलाइड पावर। एक्सिस पावर को धुरी राष्ट्र कहा जाता है और अलाइड पावर को मित्र राष्ट्र कहा जाता है। मित्र राष्ट्र के अंदर अमेरिका, रसिया यानी कि रूस, जिसको पहले यूएसएसआर कहा जाता था, यानी कि Union of Soviet Socialist Republic, and France, Britain और चाइना, ये पांच कंट्री के अलावा तमाम कंट्रीज आया करते थे मित्र राष्ट्र के अंदर, यानी कि अलाइड पावर में। और जो धुरी राष्ट्र यानी कि एक्सिस पावर थे, इसमें आता था जर्मनी, जापान एंड इटली, ये तीन कंट्रीज आया करते थे धुरी राष्ट्र। और इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ। युद्ध इसलिए हुआ था, जर्मनी जिसका नेता था हिटलर, जर्मनी के पड़ोस में एक कंट्री है जिसका नाम है पोलैंड, और पोलैंड पर 1 सितंबर 1939 को जर्मनी ने अटैक कर दिया। और पोलैंड का एग्रीमेंट हुआ पड़ा था ब्रिटेन के साथ कि अगर पोलैंड पे कभी किसी ने अटैक किया तो ब्रिटेन पोलैंड का साथ देगा, और इस कंडीशन में ब्रिटेन पोलैंड का साथ देने आ गया। और ब्रिटेन जब आया तो ये सारे मित्र राष्ट्र यानी कि ये सारे अलाइड पावर भी आ गए।
अब इस तरीके से अब ये वॉर जर्मनी और पोलैंड का ना रहकर अब ये वॉर हो गया एक्सिस पावर और अलाइड पावर, यानी कि धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र। और इन दोनों ग्रुप के बीच में ये युद्ध लड़ा गया 1939 से 1945 के बीच में। और फाइनली सेकेंड सितंबर 1945 को वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म हो गया, क्योंकि हिटलर के द्वारा सुसाइड कर लिया गया और धुरी राष्ट्र हार गई और फाइनली अलाइड पावर यानी कि मित्र राष्ट्रों की जीत हुई। और इसके बाद ये डिसाइड किया गया कि दुनिया भर के अंदर वर्ल्ड वॉर थर्ड ना हो या ऐसा ही कोई और वॉर ना हो जिसकी वजह से दुनिया भर के लोगों का बहुत नुकसान हो। इसलिए अलाइड पावर में अमेरिका और तमाम पावरफुल कंट्रीज ने यह डिसाइड किया कि हम कोई एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं जिसका ये काम होगा ये देखना कि दुनिया में कोई वॉर ना हो या किसी कंट्री में कोई महामारी आ गई हो, गरीबी हो या सिक्योरिटी का मामला हो, तो ये ऑर्गेनाइजेशन या ये संगठन देख सके। इसीलिए 24 अक्टूबर 1945 को एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया जिसका नाम था यूएनओ, जिसको हिंदी में कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र संघ, यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। और 24 अक्टूबर 1945 को बनाया गया और 30 अक्टूबर 1945 को इंडिया भी इसका मेंबर बन गया। और जब से लेकर आज तक यूएनओ है और अभी तक वर्ल्ड वॉर थर्ड नहीं हुआ है और मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र ये तो खत्म हो गए हैं, लेकिन यूएनओ के अंदर 5 मेंबर परमानेंट होते हैं और 10 मेंबर नॉन परमानेंट होते हैं। और दुनिया भर में क्या करना है क्या नहीं करना है, इन 5 मेंबर के पास वीटो पावर होता है। वीटो पावर का मतलब होता है कि जो भी काम करना है इन पांचों मेंबर्स की सहमति जरूरी है। अगर इन पांचों में से कोई एक ने भी मना कर दिया तो वो काम नहीं होगा। इसको वीटो पावर कहा जाता है, यानी कंट्रीज वीटो लगा देते हैं। और इस तरीके से यूएनओ का जो मेन काम है वो क्या है, दुनिया भर के देशों को सिक्योरिटी देना, यानी कि कहीं पे कोई वॉर ना हो जाए, वर्ल्ड वॉर थर्ड ना होने देना, जिसके लिए इसको बनाया गया था। और अगर किसी कंट्री में महामारी आ गई है, कोई बीमारी फैल गई है, उसके लिए काम करना, क्योंकि यूएनओ की अलग-अलग एजेंसीज भी है, जैसे डब्ल्यू एच ओ है, world health organisation, and W T O है यानी world trade organisation, and I M F यानी कि इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड है, वर्ल्ड बैंक जो देशों को फाइनेंशियल हेल्प देती है, लोन देती है, यानी कि इस तरीके से ये देशों की हेल्प करने के लिए ही बनाया गया था और आज तक ये चला आ रहा है। क्योंकि यूएनओ को बनाने से पहले भी 1914 से लेकर 1918 तक जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट लड़ा गया था, इस वॉर के बाद भी 1920 में एक संगठन बनाया गया था जिसका नाम था लीग ऑफ नेशन। इसको हिंदी में कहा जाता है राष्ट्र संघ, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है लीग ऑफ नेशन। तो राष्ट्र संघ का मकसद भी यही था जो यूएनओ का मकसद था कि वर्ल्ड वॉर सेकंड ना होने देना, बट राष्ट्र संघ यानी कि लीग ऑफ नेशन इसको रोक नहीं पाया और 1939 में वर्ल्ड वॉर सेकंड स्टार्ट हो गया, क्योंकि जर्मनी ने पोलैंड पर अटैक कर दिया और पोलैंड किसका दोस्त निकला, ब्रिटेन का। तो इस तरीके से मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र के बीच में युद्ध होने लग गया और वर्ल्ड वॉर सेकंड हो गया, जो कि खत्म 1945 को हुआ। तो इस तरीके से लीग ऑफ नेशन को खत्म कर दिया क्योंकि ये युद्ध को रोक नहीं पाया और फाइनली यूएनओ को बनाया गया जिसका मकसद था वर्ल्ड वॉर थर्ड ना होने देना, और आज तक यूएनओ चल रहा है। तो यूएनओ को बनाने के पीछे कुछ पर्पस दिए गए हैं जो यहाँ पे मैंने डिफाइन किया हुआ है, जैसे कि वर्ल्ड में शांति बनाए रखना, सुरक्षा कायम रखना, अगर कोई दिक्कत आ रही है तो लोगों के भलाई के लिए काम करना। जैसे कि अभी कोरोना काफ़ी स्प्रेड हुआ था और उस दौरान पे कोई वैक्सीन लगाई जानी थी, तो जब तक वो वैक्सीन नहीं लगती थी जब तक डब्ल्यू एच ओ के द्वारा उसको वेरीफाइड ना कर दिया जाए। तो W H O World Health Organization जो कि यू एन ओ की एक एजेंसी है, तो इस तरीके से दुनिया भर के अंदर ये काम करते हैं economic, social and cultural development के लिए, दुनिया भर में पीसनेस के लिए, और लोगों का जो फंडामेंटल राइट्स है, जो फ-, मौलिक अधिकार है, उनका ये राइट सुरक्षित रहे। कहीं पे किसी भी देश के अंदर, अगर किसी भी देश के अंदर लोगों के राइट्स का वॉयलेंस किया जा रहा है, उल्लंघन किया जा रहा है, अगर लोगों के साथ गलत व्यवहार किया जा रहा है, तो उस कंडीशन में यूएनओ के द्वारा एक्शन लिया जाता है। यूएनओ के पास कोई अपनी आर्मी नहीं है, जो भी इसके मेंबर स्टेट है वही इनको अपनी आर्मी सेंड करती है और यूएनओ उन आर्मी को उन देशों के अंदर भेजता है जहाँ पे व्यवस्था खराब चल रही है, उसको ठीक करने के लिए। तो इस प्रकार आपको इसमें यही बताना है, दुनिया भर में शांति बनाए रखने के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, गरीबी महामारी से बचाए रखने के लिए इस यूएनओ को बनाया गया था। और इसमें स्टार्टिंग में 51 मेंबर्स थे और अब जाके इसके अंदर लगभग 192 मेंबर्स हो गए हैं। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक ग्राम पंचायत के किन्हीं चार अनिवार्य कार्यों का वर्णन कीजिए। जैसे कि गांव के अंदर पंचायत होते हैं, शहरों के अंदर म्युनिसिपैलिटी होते हैं, तो ग्राम पंचायत का मेन वर्क क्या है आपको ये बता, यानी कि describe any four obligatory functions of a gram panchayat, यानी कि ग्राम पंचायत का मेन काम क्या होता है आपको इसमें ये बताना है। तो ग्राम पंचायत के इसमें चार वर्क आपसे पूछे गए हैं। तो गांव के अंदर व्यवस्था की देखरेख करना, क्योंकि इसको पंचायत क्यों कहते हैं, पंच का मतलब होता है पांच लोगों की कमेटी। इसमें क्या होते हैं, टोटल पांच लोग होते हैं, इसलिए उसको पंचायत यानी कि पंच का मतलब होता है पांच लोगों की एक कमेटी, और इसलिए इसको पंचायत कहा जाता है। तो पंचायत में कुल जो पांच लोग होते हैं इसको बढ़ाकर नौ भी किया जा सकता है। इन पांचों लोगों के द्वारा गांव की व्यवस्था को देखरेख करना होता है। जैसे एग्रीकल्चर व्यवस्था ठीक से चल रही है नहीं चल रही है, उनकी मेंटेनेंस हो रही है नहीं हो रही है, पानी की व्यवस्था है या नहीं वहाँ पे, लाइट्स हो गए या ड्रेन्स हो गए यानी कि जो नाले हो गए, आसपास की जो साफ सफाई की व्यवस्था हो गई, ये सब हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सब काम पंचायतों का ही होता है। और साथ ही गाँव का इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल डेवलपमेंट करना, ये भी पंचायत का ही काम होता है। स्कूलों की देखरेख करना, अनौपचारिक शिक्षा प्रोवाइड करना, अगर किसी को ये चीज़ नहीं मिल पा रही है तो इसकी आगे रिपोर्ट भेजना, तो ये सब काम पंचायतों का ही होता है। एंड नेक्स्ट है युवा कल्याण संबंधी कार्यों की जिम्मेदारी, यानी कि यूथ का डेवलपमेंट हो रहा है नहीं हो रहा, पंचायतों के द्वारा यूथ वेलफेयर के लिए स्कीम भी इंप्लीमेंट की जा सकती है, तो ऐसा काम पंचायत द्वारा किया जाता है। एंड राजकीय नलकूप एंड स्टेट के द्वारा जहाँ पे पानी की व्यवस्था है उनका मरम्मत करवाना, पानी सही से मिल रहा है नहीं मिल रहा है, साफ पानी पीने का पानी नहीं मिल रहा है, उनकी देखरेख करना, रख रखाव करना, ये सारे काम ग्राम पंचायत के ही आते हैं। गांव में तो इनको ये भी अधिकार दिया जाता है कि अगर आसपास कोई छोटी मोटी घटना भी हो गई है तो उनकी सुनवाई भी करते हैं। पेड़ों के नीचे बैठकर सभी पक्षों को बुलाया जाता है और घटना को सुनने के बाद पंचायतों के द्वारा सुनवाई भी की जाती है, देन डिसीजन लिया जाता है। तो इस तरीके से पंचायतों के ये मेन काम होते हैं गाँव यानी कि ग्राम लेवल। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चुनावों के समय एक मतदान अधिकारी की भूमिका का परीक्षण कीजिए, यानी कि examine the role of a polling officer during elections in India. जब इलेक्शन करवाए जाते हैं तो इलेक्शन के टाइम पे एक ऐसा अधिकारी होता है जिसका काम होता है कि जिस जगह पे इलेक्शन करवाया जा रहा है, मान लो कोई स्कूल है जिसको पोलिंग बूथ कहा जाता है, उस बूथ पर यह ऑफिसर जाकर चेक करेगा कि वहां पे ईवीएम लग गया है, वोटर लिस्ट में सभी का नाम है, उनको अपनी पर्ची मिल गई है, तो यानी कि जब वोटिंग हो जाए तो उनकी गिनती करना, इन सब की देखरेख ये ऑफिसर ही करता है, इसलिए इसको पोलिंग ऑफिसर कहा जाता है। इसी के लीडरशिप में वहाँ पे वोटिंग करवाई जाती है। कोई भी दिक्कत होती है तो उसका रिस्पॉन्सिबल यही होता है। आपने देखा होगा जब भी हम वोटिंग करने जाते हैं तो वहाँ पे बाहर एक अधिकारी बैठा होता है जो इनकी देखरेख कर रहा होता है, ताकि कोई भी गड़बड़ी ना हो, ताकि कोई धांधली ना हो, कोई गलत काम ना हो जाए वोटिंग के टाइम। मतदान अधिकारी इन सबका रिकॉर्ड रखता है और फाइनली जब वोटिंग हो जाती है तो ईवीएम मशीन को पैक करके इलेक्शन कमीशन के पास भेजना होता है, फिर जाके वोटिंग की काउंटिंग होती है, देन फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया जाता है। तो रिटर्निंग ऑफिसर का मेन इसके अंदर कंट्रीब्यूशन होता है। क्लियर है यहाँ पे, इसमें आपको ये बताना है। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन है। फिफ्टीन क्वेश्चन क्या है, नाइनटीन सेंचुरी में भारत में हुए किसान आंदोलनों के महत्व की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the significance of peasant movement in India during nineteen century. Bharat में जो किसान आंदोलन हुए हैं उसके बारे में बताना है। सबसे पहला किसान आंदोलन मोपला किसान विद्रोह। देखो जो मोपला किसान हुआ करते थे ये मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते थे और इनके ऊपर जो हुक्म चलाते थे वो जमींदार, ये हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। और इसी बीच अंग्रेजों ने क्या किया, इन दोनों के बीच में लड़ाई लगवा दी और यहीं से सांप्रदायिकता के जो दंगे हैं वो स्टार्ट हो गए। तो जो कम्युनल एक्टिविटीज़ हैं इनमें ग-, अंग्रेजों का काफ़ी योगदान रहा, क्योंकि उनकी पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी, यानी कि इनको लड़वाओ और खुद मौज करो। और यहीं से, और इसलिए मोपला किसानों ने क्या किया, इन जमींदारों के अगेंस्ट में, इन लैंडलॉर्ड के अगेंस्ट में क्या कर दिया, मूवमेंट करना यानी कि विद्रोह करना स्टार्ट कर दिया। आगे चल के महात्मा गांधी, शौकत अली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जैसे नेताओं के द्वारा, और इस आंदोलन के जो मुख्य नेता थे वो थे अली मुसलियार, इनके ही लीडरशिप में इस आंदोलन को आगे चलाया। किसान आंदोलनों का महत्व क्या है आपको इसमें यह भी बताना है। जैसे कि जो भी पीजेंट्स मूवमेंट होते हैं उसका पहला मकसद तो यही होता है कि अगर एक्सप्लोटेशन किया जा रहा है, उत्पीड़न किया जा रहा है, तो इससे जो किसानों की जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो बिगड़ती चली जाती है। तो आर्थिक शोषण की वजह से ही ये किसान मजबूर हो जाते हैं आंदोलन करने के लिए और ये ऐसे लोगों के खिलाफ खड़े हो जाते हैं जो इनका शोषण कर रहे हैं। उनको इससे शक्ति भी मिलती है। और भारत के अंदर आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद भी किसानों के द्वारा आंदोलन किए जा रहे हैं। जैसे कि किसानों पे जब कर्ज बढ़ जाता है, लोन लेने के बाद जब ब्याज नहीं दे पाते हैं वो, तो कई बार ऐसी घटनाएं आती है कि किसान भाई बहन हमारे सुसाइड कर लेते हैं। तो ऐसी घटनाएं अंग्रेजों से पहले और अब भी देखा जाता है। अगर देखा जाए कुछ महत्वपूर्ण पीजेंट मूवमेंट, जैसे कि नील विद्रोह हो गया, पवाना विद्रोह हो गया, दक्कन विद्रोह हो गया, तो महात्मा गांधी, सरदार पटेल, राजेंद्र प्रसाद जी ऐसे कुछ नेता रहे हैं जिन्होंने किसान आंदोलन को काफ़ी आगे बढ़ाया है। एंड एग्रीकल्चर में सुधार को लेकर, सीड्स यानी कि अच्छे किस्म के बीज को लेकर, किसानों पे बोझ ना पड़े इसको लेकर, टैक्स को कम से कम किया जाए, किसानों के कर्ज को माफ़ किया जाए, इसको लेकर भी कई बार डिमांड उठते रहे हैं इन आंदोलनों के द्वारा। और जमींदारी व्यवस्था को फाइनली ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि ये जमींदार किसानों से हैवी टैक्स लिया करते थे।
और अगर वो टैक्स नहीं देते थे तो उनकी ज़मीन को छीन लिया करते थे। तो फाइनली इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है। इसके बाद हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में गठबंधन की राजनीति के विशिष्ट लक्षणों की व्याख्या कीजिए, इस प्रकार की सरकार का एक उदाहरण दीजिए, यानी कि describe the specific features of coalitional politics in India. साथ ही आपको एक ऐसे गवर्नमेंट की एग्जाम्पल भी देना है। इसमें आपको ये बताना है कि जब भी भारत के अंदर एक पार्टी किसी एक या दो पार्टी से गठबंधन मिलकर सरकार बनाती है तो उसको गठबंधन की सरकार कहते हैं। ऐसा पॉलिटिकल पार्टी तब करते हैं जब उनको मेजोरिटी नहीं मिलता, यानी कि बहुमत नहीं मिलता। जैसे कि मान लो वोटिंग हुई और सरकार बनाने के लिए टोटल चाहिए हंड्रेड सीटें, और एक पॉलिटिकल पार्टी को मिल गया है एट्टी सीट, बट बीस सीटें तो अभी कम है। तो ये पॉलिटिकल पार्टी क्या करेगी, किसी और पॉलिटिकल पार्टी के पास जाएगी जिसको मान लो दस सीटें मिली हुई है, दस सीटें इससे मिल गई और किसी और के पास गई और दस सीटें मान लो इसके पास है, तो इन दोनों पॉलिटिकल पार्टी से गठबंधन कर लेगी, कोलिशन कर लेगी, और इसके बाद जो सरकार बनेगी उसको गठबंधन की सरकार कहा जाएगा, क्योंकि इसके पास सिर्फ अस्सी ही सीट थी, बीस सीट का जुगाड़ इसने दो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी से किया है। तो इस तरीके से सरकार तो बन गई, लेकिन गठबंधन की सरकार बन जाने के बाद कुछ अपनी ही प्रॉब्लम होती है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ इस क्वेश्चन को समझाने के लिए। मान लो आपने एक बिजनेस किया अपने दो दोस्त के साथ मिलकर, और इन दोनों दोस्तों का इसमें पैसा लगा हुआ है, तो बिजनेस में जो भी रूल्स बनेंगे, जो भी काम करना है, जो भी डिसीजन लेना है, तो जाहिर सी बात है इन दोनों से भी आपको पूछना होगा। अगर इन दोनों से नहीं पूछोगे तो एक दिन आएगा, अब ये कहेंगे भाई मेरे पैसे जो लगे थे वापस दे भाई, मुझे नहीं रहना तेरे साथ, और फाइनली आपका बिजनेस डूब जाएगा, क्योंकि इन्होंने हेल्प करी थी। अब आपके पास इतना है नहीं कि आप इनको वापस दे पाओ, और जब ऐसा आप नहीं कर पाओगे तो बिजनेस डूब जाएगा। और सेम यही कंडीशन है पॉलिटिकल पार्टी के साथ भी। अगर इनके अपने बलबूते पे मेजोरिटी नहीं मिली है, बहुमत नहीं मिला है, और इन्होंने अलग एक या दो पॉलिटिकल पार्टी से समर्थन ले लिया, और इस तरीके से सरकार बन जाती है गठबंधन की, और इस कंडीशन में इन दोनों की ही बात माननी होती है, मंत्री पद देना होता है, मिनिस्टर्स बनाना होता है, और इनको भी इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट देना होता है। अगर नहीं दिया तो भाई अपनी समर्थन वापस ले लेंगे, ये सरकार फाइनली गिर जाएगी। तो ये डर बना रहता है, गठबंधन सरकारें ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाती हैं, और ऐसा भारत के अंदर कई बार देखा भी गया है। अगर अब मैं आपको एग्जांपल दूं तो 1989 से लेकर 2014 तक भारत के अंदर गठबंधन की सरकार चल रही थी। 2014 में जब सरकार बनी तो मोदी गवर्नमेंट को फुल मेजोरिटी मिल गया, और अभी तक जनरल इलेक्शन यानी कि जो आम चुनाव हुए हैं उसमें बीजेपी को क्लियर मेजोरिटी मिलता आ रहा है कि 1989 से 2014 तक मेजोरिटी किसी को नहीं मिला था, तो सरकार गठबंधन की थी। 1989 में सरकार बनी, वो एक साल में गिर गई। फिर 1990 में सरकार बनी, वो भी एक साल में गिर गई। देन उसके बाद 1991 में सरकार बनी जब पीवी नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री बने। ये भी गठबंधन की थी, बट इनकी इमेज अच्छी थी, ये सबकी बातें सुना करते थे, इसलिए ये पाँच साल तक चल गई। 1996 में फिर से इलेक्शन हुआ और फिर से सरकार बनी अटल बिहारी वाजपेयी जी की, और मात्र तेरह दिन में सरकार गिर गई, क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो सरकार थी उससे समर्थन वापस ले लिया गया। तेरह दिन में सरकार गिर गई, फिर से सरकार बनी, फिर से गिर गई, यानी कि सरकार बन रही है, गिर रही है, बन रही है, गिर रही है। ऐसे ही सेम 1977 में सरकार बनी थी जनता पार्टी की, जब भारत के अंदर इमरजेंसी लगाया गया था उस टाइम भी यही हुआ। जनता पार्टी सरकार तो बन गई अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज की गठबंधन से, लेकिन एक से डेढ़ साल में सरकार गिर गई क्योंकि समर्थन वापस ले लिया गया। क्योंकि इसमें क्या होता है, जिस भी पार्टी के साथ गठबंधन किया गया उसको अगर ये फील हुआ कि भाई मुझे यहाँ पे मज़ा नहीं आ रहा, ना ही मुझे यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट पोस्ट मिला है, ना ही इस तरीके से मुझे कोई रिस्पेक्ट मिल रहा है, तो सरकारें गिरा दी जाती हैं। तो ये इसका खतरा बना रहता है। और मैंने आपको एक नहीं कितने एग्जाम्पल दे दिए, क्योंकि इसमें आपसे एक ही एग्जाम्पल पूछा गया है, फिर भी आपको जो मैंने बताया उनको सिंपल आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले किन्हीं चार कारकों की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain any four factors affecting the climate of India. आपको इसमें यह बताना है कि जलवायु का मतलब क्या होता है और ये कैसे अफेक्टेड होता है, यानी कि इनको ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जिससे ये प्रभावित होते हैं। तो चलिए अब इसका आंसर समझते हैं। देखो, जलवायु किसी क्षेत्र विशेष में मौसम का दीर्घकालीन स्वरूप होता है। जैसे कि हम देखते हैं कि मौसम अभी जो है वो शाम को बदल जाता है, घंटे दो घंटे में चेंज हो जाता है। अभी मौसम बिल्कुल साफ होता है, अचानक से बादल काले हो जाते हैं। तो मौसम तो घंटों घंटों में भी चेंज हो सकते हैं, लेकिन जलवायु 20 या 30 साल में एक बार चेंज होता है, जिसको हम क्लाइमेट कहते हैं। तो हम पहले ये देखते हैं कि जलवायु प्रभावित कैसे होते हैं। जलवायु को प्रभावित होने का मतलब है जलवायु चेंज कैसे होता है, यानी कि क्लाइमेट अफेक्टेड, यानी कि क्लाइमेट में चेंजेस कैसे आते हैं, वो रीजन्स कौन-कौन से हैं। सबसे पहले जो जलवायु को प्रभावित करती है वो है अक्षांश, यानी कि लैटिट्यूड। क्योंकि पृथ्वी गोल है इसलिए सभी स्थानों पर समान मात्रा में सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। मान लो हम पृथ्वी बनाते हैं यहाँ पे यूं करके, अगर सूरज की रोशनी अभी इस तरफ आ रही है तो इसके उस तरफ फिर सूरज की रोशनी नहीं जा रही होगी। जैसे ही हम वो मध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तापमान कम होता चला जाता है, यानी कि जैसे हम इक्वेटर से दूर होंगे वैसे ही क्या होगा, जो सनलाइट है वो कम आएगा और टेम्परेचर कम होता चला जाएगा। यानी कि ये तो ये हमारा लैटिट्यूड यानी कि अक्षांश। दूसरा है ऊंचाई यानी कि एल्टीट्यूड। इसमें क्या होता है, जैसे जैसे हम पृथ्वी की सतह से ऊपर बढ़ते हैं, यानी जैसे हम धरती यानी ज़मीन से आसमान की तरफ जाते हैं, वैसे ही क्या होता है, तापमान कम होता चला जाता है, यानी कि ऊपर का जो मौसम है वो काफ़ी ठंडा है। तो इस तरीके से जैसे ही हम अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हैं टेम्परेचर कम हो जाता है। इसके बाद है वायु दाब एवं पवन व्यवस्था। प्रत्येक स्थान का अक्षांश एवं ऊंचाई वहाँ के वायु दाब एवं वायु तंत्र को प्रभावित करती है और इसका नतीजा ये होता है कि तापमान को उचित रूप से प्रभावित करता है। अगर हवा बहुत तेज चल रही है तो मौसम ठंडा हो जाएगा, अगर हवा नहीं चल रही है मौसम गर्म हो जाएगा। कभी कभार क्या होता है कि हवा भी गर्म चल रही होती है तो उस टाइम भी मौसम भी गर्म हो जाता है। तो ये डिपेंड करता है वायु दाब पे अकॉर्डिंग टू प्लेस कि किस जगह पे कैसी हवा चल रही है। एंड समुद्र से निकटता, यानी कि जो भी प्लेस समुद्र के बिल्कुल पास होगा, सी के बिल्कुल पास होगा, तो उस एरिया का पूरा जो टेम्परेचर होगा वो काफ़ी ठंडा होगा। अगर समुद्र से दूर एरिया कोई होगा तो उसका टेम्परेचर थोड़ा गर्म होगा। तो इसमें आपको यही बताना है। क्लियर है?
एंड नेक्स्ट है महासागरीय धाराएं, यानी कि ओशियन करंट्स। किसी क्षेत्र के ऊपर से अगर ठंडी महासागरीय धाराएं गुजरती है तो उसका तापमान कम हो जाता है, गर्म धाराएं उसके तापमान को बढ़ा देती है, क्योंकि जब भी गर्म धाराएं निकलती है तो तापमान बढ़ जाती है, जब ठंडी धाराएं निकलती है तो तापमान भी कम हो जाती है। तो ये इसमें बताना है ओशियन करंट्स में। एंड इसके बाद है राहत सुविधाएं। देश में नदियों के प्रवेश को रोकने वाले अवरोधों को राहत सुविधाओं के रूप में जाना जाता है, यानी ठंडी या गर्म हवाएं ऊंचे पहाड़ों से रुक जाती है। जैसे कि जो हिमालय की पर्वतें हैं वो भारत में ठंडी हवाओं को आने से रोक देती है, जो मिडिल ईस्ट कंट्री से ठंडी हवाएं आती है उनको वो रोक देती है। अगर हिमालय की पर्वतें ना हो और ठंडी हवा डायरेक्ट आ जाए तो उस जगह पर रहने वाले लोग पूरे जम जाएंगे, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ जाएगी। तो इस तरीके से क्लाइमेट में चेंजेस आता है, जिसके कुल हमने छः पॉइंट्स यहाँ पे देखे हैं। क्लियर है यहाँ पे latitude, altitude, pressure and wind system, proximity to the sea, ocean currents and relief features. Clear है यहाँ पे। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतंकवादी अपनी मांगों को मनवाने के लिए किस प्रकार से सरकार को मजबूर करते हैं, यानी कि how do the terrorist compel with the government to accept their demands. कैसे करते हैं वो, आखिर वो कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जैसे सरकार मजबूर हो जाती है। देखो आतंकवाद का मतलब क्या होता है, आतंकवाद आतंक फैलाकर सरकार से अपनी बातों को मनवाते हैं। अब वो चाहे मर्डर यानी खून खराबा करे, प्लेन हाईजैक करे या किडनैपिंग करे, लेकिन इनका मकसद होता है सरकार में दहशत फैलाना और ऐसे एक्टिविटीज़ करना जो कि गैर कानूनी यानी कि इलीगल हो। तो चलिए हम देखते हैं कि ये कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ करते हैं जिससे कि सरकार इनकी बातों को मान लेती है। सबसे पहले डराना और धमकाना। ये आतंकवादी लोग क्या करते हैं कि प्लेन को हाईजैक कर लेते हैं। जैसे कि काठमांडू से दिल्ली आ रही थी प्लेन, उसको भी इन्होंने हाईजैक कर लिया था आतंकवादियों को छुड़ाने के लिए। तो ऐसे ही प्लेन हाईजैक करते हैं ये, जो इनके साथी लोग जेल में बंद होते हैं उनको छुड़ाने के लिए। दूसरा होता है उकसाना। अब ये क्या करते हैं, लोगों को सरकार के अगेंस्ट में उकसा कर सरकार के विरोध में खड़ा कर देते हैं, जिससे कि इनके जो मंसूबे हैं वो पूरा हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, आउटविंडिंग। आउटविंडिंग का मतलब क्या होता है, ये हम लोग को इस तरीके से बढ़ा देते हैं जिससे कि सरकार मजबूर हो जाए इनकी बातों को मानने के लिए। आज मॉडर्न टाइम में इनके पास ऐसे वेपन्स आ चुके हैं, घातक हथियार इनके पास है, जिससे कि लोगों के साथ साथ सरकार को भी खतरा है। नेक्स्ट है संघर्षण। संघर्षण का मतलब होता है ऐसे दर्द देना जिससे कि सरकार को लगे कि इससे सिविलियंस यानी कि जो आम जनता है वो भी मारी जा सकती है। इससे क्या होता है कि सरकार इनकी बातों को मानने पे मजबूर हो जाती है। और सबसे पॉपुलर है प्लेन हाईजैक कर लेना, किडनैपिंग कर लेना, देन सरकार की कुछ ऐसी सूचनाओं को पता कर लेना जो देश की यूनिटी के लिए खतरा हो सकती है, और इसी वजह से ये आतंकवादी देश के लिए खतरा बन जाती है। जैसे भारत के अंदर पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अलग-अलग एरिया से जो आतंकवादी आते हैं, जम्मू एंड कश्मीर में अलग-अलग एरियाज़ में आतंकवादी मिलते हैं जो कहीं ना कहीं भारत की यूनिटी के लिए और भारत के लिए खतरा पैदा करने की कोशिश करते हैं, जिसके लिए हमारे देश की सरकार और हमारे देश का जो डिफेंस सिस्टम है वो तैयार रहता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत में नील की खेती पर बल क्यों दिया?
किसानों में इसके असंतोष के कारणों का स्पष्ट कीजिए, यानी कि why did the British pressurise the cultivations of indigo in India, explain the reasons for discontent of the farmers for the same. यानी कि अंग्रेज आखिर नील की खेती क्यों करवाते थे इतनी, उनको इससे क्या फ़ायदा होता था। देखो गांधी जी साउथ अफ्रीका से 1915 में आ गए थे और 1915 में आने के बाद उन्होंने सबसे पहला जो आंदोलन किया, जिसको सत्याग्रह आंदोलन क्या कहा जाता है, सत्याग्रह मूवमेंट कहा जाता है, क्योंकि 1917 में बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है, जिला है चंपारण, यहाँ पे इसकी शुरुआत की गई। और यहाँ पे जो किसान थे वो नील की खेती किया करते थे और उनको कंपनसेशन, मुआवजा भी नहीं दिया जाता था, बहुत कम उनको मजदूरी दी जाती थी और मजदूरी करवा लिया जाता था उनसे। तो इसी के अगेंस्ट में किसान खड़े हो गए थे, विद्रोह कर रहे थे, वो इसका लीडरशिप गांधी जी को दिया गया। और चंपारण के इस आंदोलन से गांधी जी ने अंग्रेज़ों की पूरी नींव हिला दी, क्योंकि जो चंपारण में किसान खेती करते थे वो नील की खेती क्या करते थे। नील की खेती से क्या होता है, जिस भी ज़मीन पे नील की खेती की जाती है वो एक ही बार वहाँ पे खेती हो सकती है, उसके बाद 20 साल तक उस ज़मीन पे खेती नहीं हो पाएगी, तो पूरी भूमि बंजर हो जाती है। किसानों के हाथ भी खराब हो जाते हैं उससे, कई बार हाथों के अंदर से खून निकलने लग जाते हैं, बहुत दिक्कत होती है इसमें। और सबसे बड़ी बात यह है, अंग्रेज इसलिए ये करवाया करते थे क्योंकि नील की खेती से कपड़ों को रंगे जाता था और यूरोप के अंदर इसकी बहुत मांग हुआ करती थी, तो ऊंचे दाम पर ये अंग्रेज यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर बेच दिया करते थे, इसलिए ये भारतीयों से ये नील की खेती करवाते थे, क्योंकि नीले रंग की जो ज़रूरत है यूरोपियंस की वो पूरी कर सके, क्योंकि नील की खेती से अंग्रेज़ों को ज़्यादा फ़ायदा होता था। तो नील के बागान मालिकों ने किसानों को खाद्य फसलों के बजाय नील उगाने को कहा और इससे राजी भी हुए वो, लेकिन इससे दिक्कत ये हुआ कि किसान काफ़ी नाराज़ हो गए। आखिर किसान भाई बहन इससे नाराज़ क्यों थे, चलिए अब हम ये जानते हैं। क्योंकि गांधी जी के द्वारा कहा गया था कि इनको 50% तक मुआवजा देना चाहिए, फाइनली 25% तक मुआवजा यानी कि जो कॉम्पनसेशन है वो अंग्रेज़ों ने दिया। अब हम देखते हैं कि आखिर ये नाराज़ क्यों थे नील की खेती करने वाले सभी किसान। देखो नील बागान मालिकों द्वारा शोषण किया जाता था, यानी कि एक्सप्लोटेशन बाय इंडिगो प्लांटर्स, यानी कि जो लैंडलॉर्ड्स हुआ करते थे वो काफ़ी कठोर व्यवहार अपनाया करते थे, वो ज़बरदस्ती खेती करवाया करते थे, इनकी भलाई के लिए कुछ सोचा नहीं करते थे। अब इनकी भी अपनी, किसानों की भी अपनी फैमिलीज हुआ करती है, कोई मतलब नहीं उसे, और इनको काफ़ी कम वेतन दिया करते थे, इनको पैसे भी कम मिलते थे, इस वजह से किसान भाई बहन काफ़ी नाराज़ हो गए थे। इसके बाद है कर्ज, यानी कि डेप्ट काफ़ी बढ़ता जा रहा था, किसानों के ऊपर कर्ज इतना बढ़ गया था, कर्ज में डूब गए थे ये, इनके पास कोई टूल्स खरीदने के लिए भी पैसे नहीं बचे थे, इसी वजह से किसान काफ़ी नाराज़ हो गए थे। एंड थर्ड पॉइंट है भूमि का नुकसान, यानी कि लॉस ऑफ लैंड, क्योंकि जिस भी ज़मीन पे नील की खेती यानी कि इंडिगो की जाती है फिर वो ज़मीन बंजर हो जाती है, क्योंकि उस ज़मीन पे फिर और कोई क्रॉप्स नहीं उगाई जा सकती। इसी वजह से वो कर्ज में डूबते चले गए, वो कर्ज चुका नहीं पाए अपना, क्योंकि जिस क्रॉप्स के लिए उन्होंने कर्ज लिया था, जिस फसल उगाने के लिए उन्होंने कर्ज लिया था, अब वो तो पूरा हो नहीं पाया, कर्ज में डूब जाने की वजह से वो काफ़ी नाराज़ हो गए और आंदोलन करने लग गए। तो ये थी पूरी नील की खेती, इसके पीछे का रीजन और असंतोष यानी कि नाराज होने के कारण। क्लियर है यहाँ पे? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के किन्हीं चार कारणों को स्पष्ट कीजिए। Explain any four causes for the declining of Indus valley civilization. देखो 2600 ईस्वी पूर्व से लेकर 1900 ईस्वी पूर्व तक यानी कि बीसी तक भारत की जो सबसे प्राचीन सभ्यता रही वो थी हड़प्पन सिविलाइजेशन। जैसे मिस्र की सभ्यता जिसको आज हम इजिप्ट कहते हैं, तो मिस्र की सभ्यता काफ़ी उस टाइम फेमस थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीनी सभ्यता, तो दुनिया भर के अंदर और भी सिविलाइजेशन थे। सभ्यता का मतलब होता है ऐसे लोग जो किसी एक जगह पर रहते हैं और उनका अपना ही कल्चर हो, खाने पीने का तरीका, रहने का तरीका, बोलने का तरीका, उनकी अपनी लैंग्वेज हो, उनका अपना एथनिसिटी हो, उनका अपना लिखावट हो, ये सब सभ्यता के अंदर आ जाता है। तो एक ऐसी जगह जो आज तो पाकिस्तान में आती है, पहले ये पूरा भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, इसलिए सिंधु घाटी की सभ्यता, इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता था। हड़प्पा सभ्यता सिंधु नदी के ही पास थी, इसलिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता था, सिंधु रिवर के पास होने की वजह से। क्लियर है? चलिए हम जानते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता के अंदर जो लोग रहा करते थे वो अलग-अलग प्रकार की चीज़ों का यूज़ क्या करते थे। इकोनॉमी में वो एग्रीकल्चर क्या करते थे, अलग-अलग टूल्स का यूज़ क्या करते थे, कुबड़ वाले सांड का यूज़ क्या करते थे, मनके, मनके मतलब मोतियों को गूंथ कर वो माले बनाया करते थे जो गले में पहनते थे, एनिमल हस्बेंड्री यानी कि पशुओं को पाला करते थे जिससे कि एग्रीकल्चर में हेल्प हो। तो उस टाइम पे जो नालियाँ बनाई गई थी वो साइंटिफिक मेथड से बनाया गया था, घरों को बनाया गया था एंड सड़कें इस तरीके से बनाए गए थे कि एक भी कचरा नहीं होता था, हवा से ही साफ हो जाया करते थे। तो काफ़ी साइंटिफिक तरीके से हड़प्पा सभ्यता यानी हड़प्पन सिविलाइजेशन को काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया था सिस्टमेटिक वे में, और काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी सुंदर सभ्यता था उस टाइम पे। लेकिन कुछ समय बाद हड़प्पा सभ्यता नष्ट हो गया। आखिर ये नष्ट कैसे हुआ, इसके रीजन्स आपसे पूछा गया है। तो सबसे पहले आपको इसमें यही बताना है कि फ्लड यानी कि बाढ़ आ जाने की वजह से भी लोग शिफ्ट हो गए कहीं और, और हड़प्पा सभ्यता नष्ट हो गया। और दूसरा रीजन जो, जो सिंधु रिवर है जो कि पानी का सोर्स हुआ करता था, सिंधु रिवर के सूख जाने की वजह से भी लोग शिफ्ट होने लग गए थे, दूसरा रीज़न ये कहा जाता है। तीसरा रीज़न ये कहा जाता है कि जो कबीले हैं, जो हड़प्पा सभ्यता के बाहर के लोग थे, उन्होंने हड़प्पा सभ्यता के ऊपर अटैक कर दिया और इनके रिसोर्सेज को लूटा, जिसकी वजह से हड़प्पा सभ्यता नष्ट हो गया। एंड एक रीज़न ये भी कहा जाता है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से यहाँ के लोग यहाँ पे ठहर नहीं पाए और वो कहीं और चले गए। और कुछ विद्वानों के द्वारा ये भी माना जाता है कि जो सरस्वती रिवर है इसके सूख जाने की वजह से भी लोग यहाँ से चले गए थे। और अलग-अलग रीज़न दिए जाते हैं। और यहाँ पे कबीलों और बाहरी लोगों का जो अटैक हुआ उसके वजह से जो यहाँ पे लोग रहते थे उनकी जो सिविलाइजेशन थी वो भी ख़त्म हो गई और देखते देखते हड़प्पा सभ्यता पूरा नष्ट हो गया, यानी कि हड़प्पा सभ्यता खत्म हो गया। हड़प्पा सभ्यता का जो महत्वपूर्ण प्लेसेस है उसमें मोहनजोदड़ो, कालीबंगन, राखीगढ़ी, ऐसे ही धोलावीरा, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस आते हैं, तो इनका नाम आपको पता होना चाहिए। तो ये था हमारा हड़प्पा सभ्यता, ये क्यों नष्ट हुआ बस आपको ये पता होना चाहिए। तो एक ऐसी जगह जो बाढ़ या भूकंप आने से बाहरी लोगों के आक्रमण यानी कि अटैक करने से या सिंधु रिवर या सरस्वती रिवर के सूख जाने की वजह से ये नष्ट हो गया, क्योंकि लोग यहाँ से कहीं और शिफ्ट हो गए। क्लियर है यहाँ पे? नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व को परिभाषित कीजिए, इसके किन्हीं तीन विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए, यानी कि define directive principles of state policy, explain its any three characteristics यानी कि फीचर्स। आपको बताना है इसमें डीपीएसपी के बारे में, directive principle of state policy के बारे में। ये होता क्या है पहले हम ये जानते हैं। दोस्त हुआ क्या, जब भारत का संविधान बन रहा था तो उस टाइम भारत के संविधान में टोटल 22 भाग रखे गए थे, अब जाके टोटल 25 पार्ट हो चुके हैं ये। तो इन टोटल 25 पार्ट्स में से जो फोर्थ पार्ट है उसके अंदर आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक directive principles of state policy यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत रखे गए। इस सिद्धांत का मतलब होता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान के द्वारा भारत के राज्य को आदेश दिया गया है कि वो समय समय पे लोगों के कल्याण के लिए, लोगों को रोजगार देने के लिए, इन्वायरमेंट के लिए, यानी कि सोशल वेलफेयर के लिए कानून बना सकता है। और इसी को हम राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यानी कि राज्य के द्वारा नीति बनाने के लिए जो निर्देश दिए गए हैं यानी कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स जो दिए गए हैं स्टेट को, इसलिए इसको directive principle of state policy कहा जाता है। ये सिस्टम आयरलैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस संविधान से लिया गया है, क्योंकि आयरलैंड के अंदर भी ये सिस्टम है। और इस तरीके से directive principle of state policy में आदर्श मानकर एक राज्य से ये एक्सपेक्ट की जाती है कि राज्य ऐसी नीतियां बनाएगा जो लोगों के इकोनॉमिक, सोशल और पॉलिटिकल वेलफेयर के लिए हो, सामाजिक कल्याण करने के लिए हो। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, स्टेट को ये लगे कि इस एरिया में रहने वाले जो लोग हैं उनका वेलफेयर नहीं हुआ, तो उनके लिए सरकार कोई ऐसी स्कीम लेकर आती है जिससे कि उनको इकोनॉमिक रूप से कोई हेल्प दे सके, उनको रोजगार के लिए कुछ। तो अलग-अलग टाइम पे गवर्नमेंट यानी कि स्टेट के ऊपर ये डिपेंड करता है कि सरकार उनके लिए कोई ऐसा काम करे जिससे कि समाज का कल्याण हो। लेकिन ये गैर न्याय संगत है, यानी कि ये नॉन जस्टिसेबल है। दैट मीन्स अगर सरकार या स्टेट ऐसा नहीं करती है तो सरकार से या स्टेट से ये करवाने के लिए लोग सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते। ऐसा नहीं है कि सरकार नहीं कर रही तो हम सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे। लेकिन जो हमारे पास फंडामेंटल राइट्स है वो संविधान के पार्ट थर्ड में है, क्योंकि ये पार्ट फोर्थ में है और फंडामेंटल राइट्स पार्ट थर्ड में है। और वो कौन सा अनुच्छेद से है, वो है ट्वेल्थ से लेकर थर्टी फाइव तक। फंडामेंटल राइट्स में क्या है कि अगर हमारे राइट्स का वायलेंस होता है, मान लो हमारे पास स्वतंत्रता का अधिकार है, समानता का अधिकार है ना, राइट टू इक्वालिटी हो गया, राइट टू लिबर्टी हो गया, फ्रीडम, अगर इनका वायलेंस होता है तो हम सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और हमें वहाँ से जस्टिस मिलेगा। But directive principle state policy के केस में ऐसा नहीं है। बस आपको यही बताना है इसमें कि ये सरकार को संविधान के द्वारा दिया गया है लोगों के कल्याण करने के लिए, लोगों के वेलफेयर के लिए। क्लियर है यहाँ पे? चलिए अब आ जाते हैं अपने हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दल की किन्हीं चार विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी कि पॉलिटिकल पार्टीज के आपको फोर कैरेक्टरिस्टिक्स बताने हैं कि ये क्या करते हैं। सबसे पहले इनका मकसद होता है गेनिंग पावर, यानी कि ये एक ऐसा सिद्धांत, एक ऐसा प्रिंसिपल बनाते हैं जिससे कि ये पावर यानी कि ये इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सके और उसको जीत भी सके। तो गेनिंग पावर या हर पॉलिटिकल पार्टी का पहला मकसद होता है क्या करना, पावर गेन करना। एंड सेकंड मकसद क्या होता है? परसुइंग एन आइडियोलॉजी, यानी कि हर एक पॉलिटिकल पार्टी की अपनी एक आइडियोलॉजी होती है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी चाहे कैपिटलिज्म को फॉलो करे, सोशलिज्म को फॉलो करे, लेफ्टिस्ट हो, राइटिस्ट हो, यानी कि सभी पॉलिटिकल पार्टी की अपनी अपनी एक विचारधारा होती है। विचारधारा का मतलब कि एक पॉलिटिकल पार्टी किस रास्ते पर चलेगी, और अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी का आइडियोलॉजी नहीं है तो उसके अभी जो प्रिंसिपल है वो अभी तक सिस्टमेटिक वे में नहीं चल रहे हैं। इसलिए सभी पॉलिटिकल पार्टी, जैसे इंडिया में भी चाहे आम आदमी पार्टी हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सभी पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना एक मकसद होता है जिसके लिए वो पार्टी बनाई जाती है कि हम इस रास्ते पर चलेंगे। एंड थर्ड काम क्या होता है इनका? हैविंग अ कॉमन एजेंडा, यानी कि जितने भी पार्टी के मेंबर्स होते हैं वो सभी अपने पार्टी के एजेंडे पे सहमत होते हैं। यानी कि मान लो कि बीजेपी के सभी मेंबर्स हैं, बीजेपी का जो मकसद है, बीजेपी करना चाहती है, उन सभी चीज़ों पे बीजेपी के सभी मेंबर्स सहमत होंगे। कांग्रेस के एजेंडे पे सभी कांग्रेसी सहमत होंगे, आम आदमी पार्टी पे आम आदमी सहम-, वाले सहमत होंगे, एंड बहुजन समाजवादी पार्टी के जो मेंबर्स हैं वो अपने पे सहमत होंगे। यानी सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ का अपना एक एजेंडा होता है जिसके ऊपर सभी एग्री करते हैं। एंड इसके बाद है to set up the government, यानी कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनका मकसद होता है पावर गेनिंग के साथ साथ गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करना, यानी कि स्टेट में अपनी सरकार बनाना चुनाव जीत कर, यानी कि ये कंपटीशन में पहले पार्टिसिपेट करते हैं अपनी आइडियोलॉजी के साथ और एक संगठित होकर एक ग्रुप बनाकर इलेक्शन लड़ते हैं और फाइनली जीतने की पूरी कोशिश करते हैं। To act as a link between the people and the government. Political party he government और लोगों के बीच में मीडिएटर की भूमिका निभाती है, क्योंकि जो सरकार होती है वो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी की होती है और सरकार का जनता से पूरा संबंध होता है, क्योंकि जनता ने ही उस सरकार को बनाया है। तो इस तरीके से, तो इस प्रकार आपको पॉलिटिकल पार्टीज के फोर फंक्शंस बताने थे। पहला विशिष्ट सिद्धांत, इनका अपना एक आइडियोलॉजी होता है, उन आइडियोलॉजी पे सभी सहमत होते हैं, सेकंड पॉइंट। एंड राजनीतिक दल राजनीतिक सत्ता प्राप्त करने के लिए चुनाव में पार्टिसिपेट करते हैं, इलेक्शन में पार्टिसिपेट, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। एंड फोर्थ पॉइंट में बताना है आप सभी को कि जो भी ये अपना सिद्धांत बनाते हैं उसको प्रैक्टिकली ये इंप्लीमेंट करते हैं अपनी गवर्नमेंट बन जाने के बाद। तो इस तरीके से Hindi medium और English medium में सारी जो पॉइंट्स बता-, बताए हैं मैंने, ये सारे ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सिंपल जो मैंने आपको समझाया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 18वीं शताब्दी में औद्योगिक क्रांति के दौरान लाए गए सामाजिक एवं आर्थिक परिवर्तनों का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the social and economic changes brought by the industrial revolution in the eighteenth century. Eighteenth century में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था, आखिर उसका क्या इंपैक्ट पड़ा? देखो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का मतलब क्या होता है आपको पहले ये पता होना चाहिए। जो काम पहले हाथों से किया जाता था अब उस काम को इंडस्ट्री, यानी कि इंडस्ट्री के आ जाने के बाद, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का मतलब क्या हुआ, अब इंडस्ट्रीज आ गई है, फैक्ट्रीज, मशीनों का इन्वेंशन हो गया है। जैसे कि जेम्स वॉट के द्वारा भाप के इंजन का आविष्कार किया गया। अब इंजन के आ जाने से अब जो पहले काम हाथों से किया जाता था अब उसको मशीन से किया जाने लग गया। जो काम पहले 100 दिन में हुआ करता था अब वही काम 2 दिन में हो जाता है। इसलिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से, औद्योगिक क्रांति की वजह से क्या हुआ, दुनिया भर के अंदर मशीनों का आविष्कार होने लग गया। जैसे कि क्योंकि मैंने आपको बताया जेम्स वॉट के द्वारा भाप के इंजन का आविष्कार किया गया, ग्राहम बेल्स के द्वारा टेलीफोन का आविष्कार इन्वेंशन कर दिया गया। तो इस तरीके से औद्योगिक, औद्योगिक का मतलब क्या होता है, इंडस्ट्री, इंडस्ट्री का मतलब बड़े-बड़े फैक्ट्रीज हो गए, ऐसी जगह जहाँ पे काम हाथों से नहीं बड़े-बड़े मशीनों से किए जाते हैं। तो इस तरीके से ये वो समय था जिस टाइम पे अब हाथों से नहीं मशीनों से काम करवाया जाने लग गया। ये टाइम था 1750 से लेकर 1850 के बीच का टाइम पीरियड। इस दौरान काम मशीनों से होने लग गए थे और बहुत तेजी से विकास होने लग गया, सोशल और इकोनॉमिक चेंज आ गए। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के आ जाने के बाद मजदूर यानी कि लेबर्स की डिमांड भी बढ़ गई और साथ ही साथ इनका शोषण भी बढ़ा। जो अमीर थे उन्होंने पैसा का इन्वेस्टमेंट किया मशीनों पे, वो अमीर होते चले गए। वर्ग ऐसा हुआ, एक क्लास ऐसा हुआ जो गरीब रह गया। तो यहाँ से अमीर और गरीब की जो खाई है वो भी बढ़ते चले गए। तो इसका पॉजिटिव पॉइंट भी है और नेगेटिव पॉइंट भी है, तो दोनों ही आपको इसका बताना है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में दिए गए किन्हीं दो संवैधानिक मूल्यों का उल्लेख कीजिए, यानी कि mention any two constitutional values given in the preamble of the Indian constitution. Bharat के संविधान के अंदर ऐसे दो प्रिंसिपल के बारे में बताना है हमें जो एक आइडियल है दुनिया भर के लोगों के लिए, भारत के लोगों के लिए। इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या है? लोकतांत्रिक, यानी कि लोकतंत्र। लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? Government of the people, by the people, for the people, यानी कि जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा चुनी गई सरकार को लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं। और भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और अभी तक लोकतंत्र के मूल्यों और लोकतांत्रिक विश्वासों को बढ़ावा देता है। भारत ने हमेशा से डेमोक्रेसी को प्रमोट किया है और सभी कंट्री को इस राह पे चलने के लिए पाठ पढ़ाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास संप्रभुता। संप्रभुता का मतलब क्या होता है? एक देश अपने देश के अंदर और अपने देश के बाहर टोटली आज़ाद हो। 1947 से पहले भारत ब्रिटिश स्टेट हुआ करता था क्योंकि हम अंग्रेजों के गुलाम थे। 1947 के बाद हम आज़ाद हो गए, यानी कि हमें सॉवरेनिटी मिल गई। सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है? संप्रभुता, यानी कि भारत की सरकार देश के अंदर ऐसा कोई भी बंदा नहीं है, कोई ऐसा इंसान नहीं है जो देश की सरकार पर दबाव बनाकर अपना काम करवाए, पहला। दूसरा, देश के बाहर भी ऐसा कोई देश नहीं है, ना ही कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो हमारे देश की सरकार पे दबाव बनाए। जैसे कि अंग्रेजों ने जब गुलाम बनाया था वो सारी पॉलिसीज बनाया करते थे। अब क्या है, टोटली आज़ाद है, इंटरनल और एक्सटर्नल, अपने आंतरिक और बाहरी मामलों में जब कोई कंट्री आज़ाद होता है तो उसको सॉवरन यानी कि सॉवरेनिटी, दैट मीन्स संप्रभुता कहा जाता है। तो भारत के दो प्रिंसिपल हैं। इसके बाद भी एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, वो है धर्मनिरपेक्षता। क्वेश्चन में सिर्फ दो ही पूछा गया है, फिर भी मैं थर्ड यहाँ पे बता सकते हो आप, धर्मनिरपेक्षता, इसको कहा जाता है सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म का मतलब क्या होता है कि राज्य यानी कि स्टेट यानी कि सरकार का अपना कोई धर्म नहीं होगा, सरकार के द्वारा सभी धर्मों को एक समान समझा जाएगा, सरकार किसी एक धर्म को प्रमोट नहीं करेगा। धर्मनिरपेक्षता जो वर्ड है, भारतीय संविधान के अंदर धर्मनिरपेक्ष वर्ड को जोड़ा गया था, बट 1976 में फोर्टी सेकेंड यानी कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसको बदलकर पंथ निरपेक्ष वर्ड कर दिया गया। बट दोनों का मतलब ये आपको ध्यान रखना, क्लियर है? यानी कि सभी धर्म को एक समान समझना, किसी एक धर्म को प्रमोट ना करना जिससे कि डिस्क्रिमिनेशन हो स्टेट यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशासन के क्षेत्र में गुप्त शासकों के योगदान की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the contribution of the Gupta rulers in the field of administration. आपको ओनली प्रशासन के बारे में बताना है, कि गुप्ता शासकों ने कैसा अपना कंट्रीब्यूशन दिया। तो जैसे कि हम सबका सरनेम होता है, जैसे कि मेरा नाम है मनीष वर्मा, तो मेरा वर्मा सरनेम, तो मेरे खानदान के जितने भी लोग होंगे हम कहेंगे उनको ये वर्मा डायनेस्टी के हैं, यानी कि ये वर्मा वंश के हैं। सेम इसी तरीके से प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य हुआ, जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य हुआ तो उसको मौर्य वंश यानी मौर्य डायनेस्टी कहते थे। तो आगे चलकर एक और डायनेस्टी आया जिसको इसने बनाया श्रीगुप्त। और श्रीगुप्त के द्वारा जो डायनेस्टी बनाई गई उसको गुप्त डायनेस्टी यानी कि गुप्ता वंश के नाम से जानते थे। और पहले राजतंत्र हुआ करता था, यानी कि राजाओं के द्वारा शासन की जाती थी। तो उन सभी राजाओं को जो गुप्ता डायनेस्टी से बिलोंग करते थे उन सभी को गुप्त वंश या गुप्त शासक या गुप्ता डायनेस्टी के नाम से जाना गया। तो इन राजाओं के द्वारा शासन कैसे किया जाता था, यानी गुप्तकालीन पीरियड में एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम कैसा था, एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि देश को चलाया कैसे जाता था, इसके बारे में आपको बताना है। सबसे पहले आपको इसमें यह बताना है कि पूरे साम्राज्य गुप्ता एम्पायर को चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। पहला था सेंट्रल, दूसरा था प्रांतीय यानी कि स्टेट लेवल पर, एंड थर्ड था हमारे पास डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, फोर्थ था विलेज लेवल यानी कि ग्रामीण शासन। इन चार लेवल्स पे इसको डिवाइड किया गया था ताकि शासन को यानी कि रूल डिसिप्लिन के साथ किया जा सके, क्योंकि अगर ज्यादा बड़ा एरिया होगा तो भ्रष्टाचार यानी करप्शन तो होगा, शासन भी सही से नहीं चला पाएंगे, इसलिए इन चारों पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया। पहला पॉइंट आपको यही बताना है। सेकंड पॉइंट में ये बताना है कि सम्राट का पद वंशानुगत था, यानी कि अगर पिता मर गया तो उसका बेटा राजा बन जाएगा, अगर वो मर गया तो उसका बेटा राजा बन जाएगा। इसको कहा जाता है वंशानुगत यानी कि हायरार्की सिस्टम था। ऐसा नहीं था कि वहां पे इलेक्शन होता था, पद वंशानुगत था, राजतंत्र था, मोनार्की सिस्टम था। लेकिन राजा यानी किंग क्या करता था, अपने सहयोग के लिए लोगों की सजेशन लेने के लिए मंत्री बनाता था, तो इसी को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि मंत्री परिषद कहा जाता था। और राजा की सहायता के लिए जो भी अधिकारी या मंत्री बनते थे राजा उनसे सलाह लेता था, बट राजा उनकी सजेशन को मानने के लिए मजबूर नहीं, तो मान भी सकता था या नहीं मान सकता था। तो इस तरीके से पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को चलाया जाता था। मंत्री, पुलिस अधिकारी, राजस्व अधिकारी जो फाइनेंस के रूप में टैक्स कलेक्शन का काम करते थे, तो इस तरीके से सारे अधिकारियों को इसमें बनाया गया। क्लियर है यहाँ पे। बाकी सिस्टम एग्रीकल्चर का था, सामंतों का प्रभाव था सोसाइटी में, लैंडलॉर्ड्स यानी कि सामंत हुआ करते थे जो किसानों से खेती करवाया करते थे, और गुप्तकालीन प्रशासन में इनका बड़ा रोल था क्योंकि ये टैक्स का कलेक्शन करके राजाओं को देते थे, ये राजाओं को अपनी सर्विस भी दिया करते थे टाइम टू टाइम। इस तरीके से ये था हमारा गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन। इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर वैदिक काल के समाज की मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the main features of the later Vedic period society. देखो वैदिक काल उस काल को कहा जाता है जब वेदों के अकॉर्डिंग भारतीय समाज यानी कि इंडियन सोसाइटी रेगुलेट होती थी। और हमारे पास वेद कितने हैं? हमारे पास वेद टोटल चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो टोटल चारों वेदों में सबसे पहला और सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। ऋग्वेद के अकॉर्डिंग ही समाज हमारी रेगुलेट होती थी। तो ऋग्वेद के बाद का जो समाज आया उसको उत्तर वैदिक यानी कि लेटर वैदिक पीरियड के नाम से जाना जाता। तो इस टाइम पे क्या था, सोसाइटी चार पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी। पहला ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, थर्ड वैश्य, फोर्थ होते थे शूद्र। और ये कहा गया कि ब्रह्मा के हेड यानी कि जो सर है उससे निकले ब्राह्मण, इनका दर्जा सबसे ऊपर हुआ करता था सोसाइटी में। और दूसरे जो सोल्जर से बने हैं, जो सोल्जर से निकले हैं वो होते क्षत्रिय। ब्राह्मण पूजा पाठ का काम करते थे, दान दक्षिणा लेते थे और इन लोगों को सिखाते थे। लेकिन जो क्षत्रिय होते थे
ये सोल्जर से निकले हैं ब्रह्मा जी के, और ये कहा जाता था कि इनका काम था सभी लोगों को प्रोटेक्ट रखना, यानी कि मेन आर्मी में जो लो, लोग होंगे वो क्षत्रिय लोग ही होंगे, इनका काम था देश की सुरक्षा करना। नेक्स्ट वैश्य जो है ये कमर से निकले हैं ब्रह्मा जी के, और इनका काम था व्यापार, यानी कि जो ट्रेडर्स हो गए, फार्मर्स हो गए, जो फार्मिंग वगैरह करते हैं, ये सारे आ जाते हैं हमारे पास खेती करने वाले, यानी बिजनेसमैन या व्यापारी वगैरह वैश्य कैटेगरी में। यानी कि फुट में जो सबसे नीचे आते हैं वो आते हैं शूद्र, इनको सबसे नीचे रखा गया, इसमें चंडाल वगैरह लोग आते हैं, इनको सोसाइटी से बहिष्कार कर दिया जाता है, यानी कि लोअर कास्ट के लोग जिनको अनटचेबिलिटी का शिकार होना पड़ा है। ऐसे तो शूद्र कैटेगरी के लोगों का काम था ये ऊपर के तीनों कैटेगरी के लोगों की सेवा करना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, इन तीनों की सेवा करना। तो सोसाइटी चार पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी। तो उत्तर वैदिक काल में समाज की विशेषता बताना आप सभी को। सोसाइटी में सबसे पहला रूल बताएंगे हम परिवार के बारे में। देखो चारों वेदों में अथर्ववेद जो है ये हमें कहीं ना कहीं समाज के बारे में बताता है। समाज में जो परिवार है, परिवार का जो मुखिया होता था उसको गृहपति कहा जाता था, और गृहपति आज के जिसको हम गार्जियन कहते हैं, हमारे पिताजी हमारे गार्जियन होते हैं, तो घर के पिताजी को या घर के गार्जियन को उस टाइम गृहपति कहा जाता था। इसी के अकॉर्डिंग पूरा घर चलता था। नेक्स्ट है विवाह यानी कि मैरिज। शादी के नियमों के बारे में भी हमें अथर्ववेद के अंदर बताया गया है। शादी भी सामान्य रूप से हुआ करती थी पुरुष और महिलाओं के बीच में, और ऐसे भी कई महिलाओं के बारे में पता चला है जो आजीवन यानी कि लाइफ टाइम तक अविवाहित, यानी जिन्होंने शादी नहीं करी है, ऐसे भी लोग मिले हैं जो अपने पेरेंट्स के साथ ही रहा करते थे। उत्तर वैदिक काल में विधवाओं का पुनर्विवाह यानी कि री मैरिज भी हुआ करता था, कम टाइम में ही हो जाया करते थे, उनको री मैरिज करने का भी राइट्स हुआ करता था। हमें बाल विवाह भी देखने को मिलता है लेटर वैदिक एज में, यानी कि उत्तर वैदिक काल के दौरान। यह प्राचीन टाइम चल रहा है हमारे पास वन थाउजेंड बीसी के आसपास का टाइम। एंड इसके बाद हमारे पास आता है स्त्रियों की स्थिति, यानी कि फीमेल्स की कंडीशन क्या हुआ करती थी इस टाइम पे। देखो उत्तर वैदिक काल में समाज में नारियों यानी कि महिलाओं की जो कंडीशन थी वो चेंज होने लग गई थी, क्योंकि नारियों का जो सम्मान है यानी कि जो महिलाओं का रिस्पेक्ट है उसमें कमी आ गई थी। अथर्ववेद में ये कहा गया कन्याओं का जन्म दुख का कारण माना गया है, और उसी टाइम से लेकर कहीं ना कहीं आज तक आज भी कोई लड़की पैदा हो जाती है तो घर वाले मायूस हो जाते हैं कि लड़की पैदा होना घर में बहुत अच्छा होता है। जिस घर के अंदर लड़कियां पैदा होती है वो घर वाले पूरे किस्मत वाले होते हैं। बट हुआ क्या, सोसाइटी के अंदर अलग ही मेंटलिटी हो गया, और जब से गर्ल्स और बॉयज के अंदर डिस्क्रिमिनेशन होना स्टार्ट हुआ। बट इस डिस्क्रिमिनेशन की जो जड़ है वो उत्तर वैदिक काल के अंदर देखने को मिल सकता है। लड़कियों के पैदा होने पे लोग दुखी हो जाया करते थे। नेक्स्ट पॉइंट है भोजन, वस्त्र, आभूषण एवं मनोरंजन के साधन, यानी कि उत्तर वैदिक काल में भोजन और वस्त्र में कोई चेंज तो नहीं आया था, लेकिन मांस का यानी कि मीट को खाना लोगों का गलत माना जाता था, यानी कि मांस नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अथर्ववेद में ये कहा गया है कि जीवन की हत्या करके उसका मांस खाना उचित यानी कि सही नहीं है। कंबल और शॉल, इन कंबल और शॉल इनका यूज किया जाता था, जूतों का भी प्रयोग किया जाता था, गोल्ड के साथ साथ सिल्वर का भी यूज यानी कि सोने के साथ साथ सिल्वर का भी यूज किया जाता था। एजुकेशन की बात करें हम तो आज की तरह वर्ल्ड क्लास स्कूल तो नहीं हुआ करते थे, पहले गुरुकुल शिक्षा हुआ करती थी जहाँ पे ब्रह्मचर्य यानी कि विद्यार्थी जीवन के कुछ संस्कार सिखाए जाते थे और विद्यार्थी के शारीरिक और मानसिक विकास पर जोर दिया जाता था गुरुकुल के अंदर, जिसमें जो विद्वान हुआ करते थे उस टाइम के, जो काफी इंटेलेक्चुअल थे, आध्यात्मिकता यानी कि स्पिरिचुअलिटी थी उनके अंदर, जो काफी स्पिरिचुअल थे और यही एजुकेशन दिया करते थे। इस तरीके से ये हो जाता है हमारा ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन। अब बात करते हैं अपने ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन। भारत में मानसून की इन्हीं चार विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain any four characteristics of monsoon in India. Monsoon का मतलब क्या होता है? देखिए, monsoon are the heavy rains during the rainy season, usually from June to September जो होता है हमारा वो होता है रेनी सीजन, यानी कि इस दौरान बारिश आती है और इस दौरान इतनी वर्षा आती है, इसी वजह से इसको मानसून कहा जाता है। मानसून का मतलब ही होता है बारिश आना, और जब भी मानसून आता है अपने साथ बहुत तेज बारिश लेकर आता है और इसकी शुरुआत भारत के साउथ से होती है, यानी दक्षिण से होती है, क्योंकि साउथ यानी कि दक्षिण साइड में जैसे तमिलनाडु वगैरह साइड हो गया, यहाँ पे बहुत तेजी से हवा चलती है और उसका जो इम्पैक्ट है वो नॉर्थ इंडिया में पड़ता है और बारिश होनी स्टार्ट हो जाती है। और कभी कभार क्या होता है कि अक्टूबर नवंबर तक ये नीचा चला जाता है और इसका जो इम्पैक्ट होता है वो दो तरीके से पड़ता है। पहला अरब सागर यानी कि अरब ओशियन में जब फिर तेज लहरें आती है वहां से मानसून निकलता है, एंड दूसरी बंगाल की खाड़ी का मानसून। तो दो तरीके से भारत के अंदर मानसून आती है, इन दोनों में जब हलचल मचती है तो क्लियर है। तो मानसून आने पे बरसात होती है साउथ से लेकर नॉर्थ तक, क्लियर है। तो कई बार तो बारिश हफ्ते भर होते रहती है, सूरज तक नहीं निकलता, हालत तक खराब हो जाती है, मौसम पूरा ठंडा हो जाता है। और भारत के नॉर्थ ईस्ट इंडिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है, बारिश का लेवल सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान की इन्हीं चार विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी कि describe any four features of the Indian constitution. तो आपको बताना है फर्स्ट पॉइंट में लिखित संविधान। भारत का संविधान जो है वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है ऐसा संविधान जिसको फिक्स टाइम पीरियड के दौरान बनाया गया हो और एक संविधान सभा यानी कि कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के द्वारा बनाया गया हो। तो भारत का जो संविधान है वो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली यानी कि संविधान सभा के द्वारा दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन में बनाया गया है, इसलिए भारत के संविधान को लिखित संविधान कहा जाता है। नेक्स्ट है विशाल संविधान। विशाल संविधान का मतलब होता है भारत का संविधान सबसे बड़ा संविधान है, क्योंकि भारत के संविधान में केंद्र सरकार यानी कि जिसको आज हम मोदी सरकार कहते हैं, राज्य सरकार जिसमें भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री हो, प्लस जो पंचायत है, सरपंच वगैरह, इन सबके राइट्स को एक एक करके डिस्क्राइब किया गया है। इसलिए भारत के संविधान में टोटल 395 आर्टिकल्स रखे गए थे, 25 आज इसके पार्ट हैं और इसके अंदर टोटल बारह अनुसूचियां हैं, ट्वेल्व शेड्यूल है। इस तरीके से भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान हो गया। भारत का जो फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन है यानी कि जो मूल संविधान जो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, उसमें टोटल 395 आर्टिकल्स थे, बट आज जो इसके अंदर आर्टिकल हैं वो लगभग चार सौ अड़तालीस आर्टिकल हो गए हैं। ये चीज आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, लचीलेपन और कठोरता का मिश्रण, यानी कि हमारा जो संविधान है कॉन्स्टिट्यूशनल रिजिडिटी है, यानी कि ना ही ज्यादा रिजिडिटी है और ना ही ज्यादा लचीला यानी कि फ्लेक्सिबल है। इसका मतलब क्या हुआ, हम किसी भी संविधान को कठोर यानी कि रिजिडिटी तभी कहते हैं जब उसके अंदर चेंज करना बहुत ही मुश्किल हो, जैसे और जब उसमें चेंज करना बहुत आसान हो तो उस संविधान को फ्लेक्सिबल कहते हैं। तो भारत के संविधान में कुछ चीज़ों को चेंज करना बहुत आसान बनाया गया, जैसे राज्यों के नाम चेंज करना हो, किसी भी स्टेट का बॉर्डर चेंज करना हो, तो सिंपल मेजोरिटी से ये फ्लेक्सिबिलिटी के साथ चेंज किया जा सकता है। बट कोई ऐसा कानून बनाना हो जो भारत के सभी स्टेट पे इंप्लीमेंट होगा, इसके लिए बहुत कठोर प्रावधान किए गए, यानी कि इसमें स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होता है, विशेष बहुमत चाहिए होता है और सभी राज्यों में से आधे राज्यों की सहमति भी चाहिए होती है, तभी भारत का संविधान कठोर संविधान भी बन जाता है। तो दोनों का इसके अंदर कॉम्बिनेशन बनाया गया है जिससे कि संविधान की अपनी मर्यादा बचे रहे, वरना जितनी बार सरकार चेंज होंगे उतने बार ही संविधान भी चेंज कर देंगे। इसलिए संविधान की अपनी मर्यादा बचे रहे, संविधान सुप्रीम रहे, संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है भारत में। इसलिए भारत के संविधान को फ्लेक्सिबल और रिजिडिटी यानी कि कठोर भी बनाया गया और लचीला भी बनाया गया। क्लियर है आपको, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, संघात्मक और एकात्मक का मिश्रण यानी कि डिवीजन ऑफ पावर कहते हैं। डिवीजन ऑफ पावर का मतलब होता है भारत के संविधान के अंदर संघात्मक व्यवस्था को अपनाया गया, फेडरलिज्म को अपनाया गया। इसका मतलब होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी गई है, स्टेट गवर्नमेंट को भी पावर दी गई है और पंचायती यानी कि लोकल गवर्नमेंट को भी पावर दी गई है। जब भी एक देश के अंदर पावर को एक से अधिक लेवल पे डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाता है तो उसको फेडरल कंट्री कहते हैं। जैसे कि भारत है, भारत में संघात्मक व्यवस्था है, लेकिन जब सारी पावर एक ही इंसान के हाथ में दे दी जाती है तो उसको यूनिटरी सिस्टम कहते हैं, यानी कि एकात्मक व्यवस्था, यानी कि एक ही इंसान के पास सारी पावर का होना। बट भारत में क्या है, संघात्मक व्यवस्था है और एकात्मक व्यवस्था भी है, क्योंकि भारत में नॉर्मली टाइम पे संघात्मक व्यवस्था है, लेकिन जब आर्टिकल 352 कहते हैं, जब इमरजेंसी लगती है तो आपातकाल के टाइम, इमरजेंसी के टाइम सारी पावर देश के सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि प्रधानमंत्री के पास आ जाती है। उस कंडीशन में भारत में यूनिटरी सिस्टम हो जाता है। ऐसे नॉर्मली टाइम पे भारत में संघात्मक है, सेंट्रल, स्टेट और लोकल गवर्नमेंट के पास अपनी अपनी पावर है, वो अपने अकॉर्डिंग उसको यूज़ कर सकते हैं। सभी के लिए अलग अलग सब्जेक्ट भी दिया गया है कि जब संविधान बन रहा था तो सेंट्रल गवर्नमेंट को टोटल 97 सब्जेक्ट दिए गए थे कानून बनाने के लिए। इसको कहा गया था सेंट्रल लिस्ट यानी कि केंद्रीय सूची। तो जब संविधान बन रहा था तो उस टाइम पे स्टेट गवर्नमेंट को टोटल 66 सब्जेक्ट दिए गए थे, इसको कहा जाता है state list. And next list है हमारे पास कॉन्क्रीट लिस्ट। कॉन्क्रीट लिस्ट के अंदर टोटल 47 सब्जेक्ट रखे गए थे, जिसका मतलब होता है सेंट्रल और स्टेट दोनों मिलकर कॉन्क्रीट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची पे कानून बना सकती है। थर्ड वाले को क्या कहा जाता है हिंदी में, समवर्ती सूची, और इंग्लिश में कॉन्क्रीट लिस्ट कहा जाता है। बट आज 97 से बढ़कर ये 100 हो गया है और ये 66 से घटकर ये 62 हो गया है और कॉन्क्रीट लिस्ट 47 से बढ़कर 52 हो गया है। और इस तरीके से सेंट्रल लिस्ट में जो 100 सब्जेक्ट है इस पर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही कानून बना सकती है और 62 सब्जेक्ट पे सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट यानी कि भारत की राज्य सरकार ही कानून बना सकती है। और कॉन्क्रीट लिस्ट यानी समवर्ती सूची पे जिसमें टोटल 52 सब्जेक्ट है, इसमें दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर दोनों में डिस्प्यूट हो जाए, कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कानून बनाया गया है वही कानून माना जाता है। इसको बोला जाता है कंकरेंट लिस्ट। सेंट्रल सूची में क्या, जैसे डिफेंस हो गया, रेलवे हो गया, फॉरेन रिलेशन हो गया यानी विदेशों से संबंध बनाना हो गया, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट इशू जो है आर्मी वगैरह, ये सब सेंट्रल लिस्ट में रखा गया है। स्टेट लिस्ट में क्या है, जैसे एग्रीकल्चर यानी कृषि व्यवस्था हो गया, पुलिस हो गया, है ना, ये सारे जो एक स्टेट का काम है, सिंचाई वगैरह, ये सब रखा गया है स्टेट लिस्ट में। एंड कॉन्क्रीट लिस्ट में क्या रखा गया, एजुकेशन का। एजुकेशन दोनों के लिए ही है, राज्य और सरकार, इसलिए इसको रखा गया कॉन्क्रीट लिस्ट में, जिसपे दोनों ही कानून बना सकते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। एंड इसके बाद है लोकतांत्रिक गणराज्य। एंड भारत क्या है, लोकतांत्रिक गणराज्य यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक स्टेट है भारत, यानी कि भारत के अंदर चुनी हुई सरकार होती है। भारत में कोई हायरार्की सिस्टम नहीं है। ऐसा नहीं है कि वंशानुगत शासन हो, यानी कि बाप मर गया तो उसका बेटा राजा बन जाएगा, वो मर गया उसका बेटा राजा बन जाएगा, ऐसा नहीं है। यानी भारत के जो प्रेसिडेंट है यानी भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनका चुनाव होता है, या तो जनता के द्वारा हो या जनता के द्वारा जो चुने गई हैं एमपी या एमएलए, ये इलेक्शन करते हो, उसी को हम कहेंगे गणराज्य यानी कि रिपब्लिक स्टेट। तो भारत के अंदर जो प्रेसिडेंट है इसका इलेक्शन जनता डायरेक्ट नहीं करती है, बट जिनको जनता ने चुना है, जैसे कि एमएलए हो गए और एमपीज हो गए, ये दोनों मिलकर ही भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। इसलिए भारत को गणराज्य यानी कि रिपब्लिक स्टेट कहा जाता है। क्योंकि राजतंत्र में क्या होता है कि इनका चुनाव नहीं होता और राजा का बेटा ही राजा बनता है, फिर उसका बेटा ही राजा बनता है। बट यहाँ पे क्या होता है, इलेक्शन में जो जीतेगा वही देश का राजा यानी कि राष्ट्रपति बनेगा। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी राज्य के राज्यपाल की शक्तियों की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the powers of governor of a state, यानी कि एक स्टेट का जो गवर्नर होता है उसके क्या क्या पावर है आपको ये बताना है। देखो राज्य के राज्यपाल की शक्तियां, सबसे पहले कार्यकारी शक्ति। देखो एक राज्य के अंदर एक मुख्यमंत्री होता है, यानी कि उस राज्य की जो विधानसभा है उसके द्वारा जो भी कानून पास किए गए हैं उसके बाद गवर्नर का सिग्नेचर लेना जरूरी होता है, तभी वो पास माना जाता है। तो गवर्नर के कौन कौन से पावर्स हैं, चलिए हम ये देखते हैं। सबसे पहला पावर है कार्यकारी शक्तियाँ, यानी कि राज्यपाल मुख्यमंत्री तथा उसके परामर्श से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। यानी कि राज्यपाल के द्वारा ही जो मुख्यमंत्री को सजेशन देने के लिए जो मिनिस्टर बनाए जाते हैं उन सबको अपॉइंट कौन करता है, उन सबको अपॉइंट राज्यपाल के द्वारा ही शपथ दिलाई जाती है। उसी शपथ को हम नियुक्ति कहते हैं, यानी कि अपॉइंट करता है ये। एंड इसके बाद है विधानी शक्तियाँ। विधानी शक्ति का मतलब क्या होता है कि राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अंग होता है। राज्यपाल के द्वारा सिग्नेचर करने के बाद ही कानून पास माना जाता है। राज्यपाल विधानमंडल यानी विधानसभा, स्टेट की विधानसभा के अंदर दिल्ली, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश सभी स्टेट के अंदर अपना एक राज्यपाल होता है। किसी किसी दो दो स्टेट को मिलाकर एक राज्यपाल बनाया जाता है, गवर्नर बनाया जाता है। तो गवर्नर के द्वारा विधानमंडल में भाषण दिया जाता है, संदेश भेजा जा सकता है, विधानमंडल की बैठक बुलाई जा सकती है, जिसको हम लेजिस्लेचर कहते हैं। ठीक है, विधानमंडल का मतलब लेजिस्लेचर के अंदर सिंपल विधानसभा ही आती है, कहीं कहीं पे विधान परिषद बनी हुई है, काउंसिल ऑफ स्टेट बनी हुई है, ठीक है, जो बड़े स्टेट होते हैं। तो विधानमंडल की बैठकें बुला सकता है, यानी मीटिंग बुला सकता है, उनको भंग कर सकता है, यानी ख़त्म कर सकता है। ये सब के सब किसके हाथ में है, गवर्नर के हाथ में। बट गवर्नर वही करता है जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री के द्वारा जो सजेशन दी जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। गवर्नर के पास इतनी पावर नहीं है कि वो सारा काम खुद अपने आप कर ले। चुनी हुई सरकार, क्योंकि मुख्यमंत्री यानी कि जो मिनिस्टर्स हैं, सरकार है, वो चुनकर आई है, इसलिए इनकी बातों को मानना होता है गवर्नर को। क्लियर है? जैसे सेंटर में राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार ही काम करता है, सजेशन के अकॉर्डिंग काम करता है। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट क्या है? वित्तीय शक्ति। जो राज्यपाल होता है, जिसको हम गवर्नर कहते हैं, कहीं कहीं पे इसको उपराज्यपाल कहा जाता है, जैसे कि दिल्ली के अंदर इसको उपराज्यपाल कहा जाता है। ठीक है, तो राज्यपाल की जो अनुमति के बिना कोई भी धन विधेयक विधानसभा में पेश नहीं किया जा सकता, यानी कि कोई ऐसा बिल जिसका रिलेशन पैसे से हो, मनी से हो, जिसको मनी बिल कहा जाता है, ये तभी पेश किया जाएगा विधानसभा में जब राज्यपाल इसको पेश करने की अनुमति यानी परमिशन दे दे, जैसे बजट वगैरह हो गया। नेक्स्ट न्यायिक शक्तियां, यानी कि जिसको पनिशमेंट दी गई है, जिसको दंड दिया गया है, राज्यपाल चाहे तो उसके पनिशमेंट को बदल भी सकता है, उसको वो माफ भी कर सकता है, बट ऐसा मुख्यमंत्री के सजेशन के अकॉर्डिंग वो कर सकता है। बट नेशनल टेरिटरी यानी कि जो केंद्र शासित प्रदेश है, जैसे दिल्ली हो गया, यहाँ पे मुख्यमंत्री को लिमिटेड पावर मिली होती है, जैसे हेल्थ वगैरह हो गया, ये सब कर सकता है। लेकिन जैसे कि लैंड हो गया, पुलिस हो गया, लॉ एंड ऑर्डर हो गया, ये तीनों चीज़ें राज्यपाल के हाथ में होती है, जिसको हम उपराज्यपाल कहते हैं दिल्ली में। बाकी हेल्थ या तमाम ऐसे इशू जो सोशल वेलफेयर के लिए वही मुख्यमंत्री के पास होता है। केंद्र शासित राज्यों के अंदर राज्यपाल को ज़्यादा शक्तियाँ दी जाती है एज कंपेयर टू सीएम यानी कि मुख्यमंत्री। हम दिल्ली में देखते हैं कि मुख्यमंत्री कहते हैं कि हम तो चुनी हुई सरकार है, फिर भी राज्यपाल हमें काम नहीं करने दे रहे, इसलिए लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि उपराज्यपाल।
और मुख्यमंत्री दोनों के बीच में टकराव होता रहता है। तो इस तरीके से ये था हमारे राज्यपाल का क्वेश्चन। इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो क्या है, भारत में चुनाव प्रक्रिया के अलग अलग चरण बताना है, यानी कि जब इलेक्शन होता है तो उसका पूरा प्रोसीजर क्या होता है। सबसे पहले क्या होता है, निर्वाचन क्षेत्रों का गठन, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि सबसे पहले एरिया डिवाइड किया जाता है कि ये इतना बड़ा एरिया है, इतने एरिया में बंदा ए खड़ा होगा, इतने एरिया में बंदा बी खड़ा होगा, यानी कि पहले एरिया को डिवाइड किया जाता है और सभी को एक एरिया से एक सीट दी जाती है, उस सीट को ही हम कॉन्स्टिट्यूशनल एरिया कहते हैं। ठीक है, यहाँ से जो खड़ा हुआ मान लो उसका नाम ए है, यहाँ से जो खड़ा हुआ खड़ा हुआ उसका नाम बी है। अब ये किसी पॉलिटिकल पार्टी से हो सकता है। तो सबसे पहले एरिया डिवाइड किया जाता है। इसके बाद फिलिंग ऑफ नॉमिनेशन, यानी कि नामांकन भरना, यानी कि जो भी अपने एरिया से खड़ा होना चाहता है इलेक्शन में, उसके बाद क्या करता है वो वो इलेक्शन का फॉर्म भरता है कि भाई मैं खड़ा होना चाहता हूँ। और जब वो इलेक्शन का फॉर्म भर देता है तो उसके बाद उसका नाम इलेक्शन में आ जाता है। अब वो इलेक्शन लड़ सकता है, यानी कि चुनाव लड़ सकता है। वो खड़ा हुआ है उस पोस्ट के लिए जिसके लिए चुनाव हो रहा है, चाहे एमपी के लिए या एमएलए के लिए, यानी कि स्क्रूटिनी ऑफ नॉमिनेशन पेपर्स, यानी कि जो उसमें भरा गया है वो सही है या नहीं, कोई अपराध तो नहीं है, या जो इन्फॉर्मेशन दी गई है एजुकेशन को लेकर या अपने फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर वो सही है या नहीं है, इन सब की जांच की जाती है। इसके बाद विड्रॉल कर लिया जाता है नॉमिनेशन को, एंड इसके बाद इलेक्शन कैंपेनिंग स्टार्ट होता है, यानी कि जो भी इलेक्शन में खड़े हुए हैं वो कैंपेनिंग करते हैं, अलग अलग जाके इलेक्शन का प्रचार करते हैं। जिस दिन इलेक्शन होने वाला है उसके ठीक 48 आवर्स पहले, यानी कि 48 घंटे पहले ही जो भी प्रचार वगैरह हो रहा है इसको बंद करवा दिया जाता है, यानी कि आचार संहिता लगा दी जाती है जिसमें कोई भी प्रचार प्रसार नहीं हो सकता चुनाव के ठीक 48 घंटे पहले। एंड इलेक्शन करवाया जाता है, पोलिंग बूथ पे इलेक्शन होता है, सभी लोग जाते हैं ईवीएम मशीन के अंदर बटन दबाते हैं जो उनका पसंदीदा कैंडिडेट है, जो उनको अच्छा लगता है। देन जैसे इलेक्शन हो जाता है उसके बाद जो रिटर्निंग अधिकार होता है, एक, एक इलेक्शन ऑफिसर होता है जो सभी ईवीएम मशीन को इकट्ठी करता है और क्या करता है, इलेक्शन कमीशन के पास जाकर दे देता है। फाइनली इसकी काउंटिंग होती है, इलेक्शन कमीशन के द्वारा रिजल्ट बताया जाता है और जो कैंडिडेट जीत जाते हैं उनका नाम फाइनली डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो इस तरीके से पूरा इलेक्शन होता है। पहले एरिया डिवाइड किया गया, देन नॉमिनेशन किया गया, फॉर्म को चेक किया गया एंड प्रचार यानी कि कैंपेनिंग की गई, प्रचार प्रसार किया गया, उसके बाद वोटिंग की गई पोलिंग बूथ पे जाके, एंड उसके बाद वोटों की काउंटिंग की गई एंड उसके बाद फाइनली रिजल्ट का डिक्लेयर किया गया। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है जो यहाँ पे मैंने पॉइंट्स बताए। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध ने भारत को किस प्रकार प्रभावित किया, यानी how did the first world war influence India. World war first की स्टार्टिंग 28 जुलाई 1914 को हुई थी और ये खत्म हुआ था 11 नवंबर 1918 को। तो इतने सालों तक वर्ल्ड वॉर फर्स्ट चलता रहा था और इस दौरान दुनिया दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी। एक को कहा जाता था मित्र राष्ट्र, जिसको एलाइड पावर हम कहते हैं, मित्र राष्ट्र, या और एक तरफ थी सेंट्रल पावर यानी कि केंद्रीय शक्तियाँ। मित्र राष्ट्र में फ्रांस, रूस, ब्रिटेन शामिल था और केंद्रीय शक्ति यानी कि सेंट्रल पावर में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और ऑटोमन अंपायर, बुल्गारिया ऐसे देश आया करते थे। जो वॉर हुआ उस वॉर में मित्र राष्ट्रों की जीत हुई थी क्योंकि Germany, Austria, Hungary, Ottoman empire ये सब हार गए।
और, और क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भारत पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ा। देखो भारत पे इसका ये इंपैक्ट पड़ा कि अंग्रेज उस टाइम पे भारत में थे और भारत अंग्रेजों का गुलाम था, तो अंग्रेजों ने भारतीय सेनाओं से, इंडियन मिलिट्री से हेल्प मांगी और ये कहा कि वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जैसे ख़त्म होगा हम भारत को आज़ाद कर देंगे। और भारत ने अपनी मिलिट्री हेल्प दी अंग्रेज़ों को, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं जैसे वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ। तो इसलिए भारत पे इसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा। भारत के जो सपने थे वो टूट गए क्योंकि अंग्रेज़ों के द्वारा झूठे वादे किए गए थे कि हम आज़ादी दे देंगे, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। इकोनॉमिक रूप से भी भारत पे पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा क्योंकि वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में जब लगे हुए थे तो भारत की जो सामान है, भारत की जो गुड्स एंड सर्विसेज है, दुनिया भर के अंदर इसकी बहुत डिमांड हुई। अमेरिका से लेकर ब्रिटेन में भारत की जो गुड्स है उसकी डिमांड बढ़ती चले गई और भारत का इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा। तो ये आपको बताना वर्ल्ड वॉर फर्स्ट वाले क्वेश्चन में कि भारत को इसका नेगेटिव पॉजिटिव दोनों ही इम्पैक्ट पड़ा। तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट फाइनली 1918 में ख़त्म हुआ 11 नवंबर को, जब इसके अंदर लाखों लोग मारे भी गए, क्योंकि जनहानि धनहानि दोनों ही होता है, युद्ध चाहे किसी के साथ भी हो। इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भारत पे पड़ा, बट भारत को कहा अंग्रेजों ने कि वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद आज़ादी दे देंगे, बट ऐसा न करने के बाद भारतीय लोगों में गुस्सा और बढ़ गया। तो इस तरीके से पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट भारत पे पड़ा। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट को लेकर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, आप उसको भी चाहे तो देख सकते हो, डीपली समझाया हुआ है, लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चुनाव सुधारों की आवश्यकताओं को स्पष्ट कीजिए। यानी कि इलेक्शन के टाइम पे जो रिफॉर्म करने की नीड है इंडिया में वो क्या क्या है, यानी कि वो is there a need of electoral reforms in India, explain. तो कौन कौन से पॉइंट्स है जो रिफॉर्म करने की जरूरत है। सबसे पहले चुनाव में धन की बढ़ती भूमिका। आज क्या होता है कि जिसके पास धन है, यानी कि मनी पावर और मसल पावर, वह पॉलिटिक्स में जा सकता है, इलेक्शन लड़ सकता है, चुनाव में खड़ा होकर जीत भी सकता है मनी के द्वारा। क्यों? क्योंकि वो कंबल बांट देगा, दारू बांट देगा, जीत जाएगा भाई। इसलिए जो गरीब इंसान है वो ये सोच भी नहीं सकता कि वो चुनाव में खड़ा हो सकता है आज, क्योंकि मनी और मसल्स पावर वालों का दबदबा हेजेमनी है पॉलिटिक्स के अंदर। इसी में सुधार करने की जरूरत है। नेक्स्ट, चुनाव में सत्तारूढ़ दल द्वारा सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग, यानी कि जिस भी पॉलिटिकल पार्टी की सरकार होती है वो इलेक्शन के टाइम पे सरकार की मशीनरी यानी सरकार की गाड़ियों का यूज़ करता है, सरकार की गवर्नमेंट हेलीकॉप्टर का यूज़ करता है। इलेक्शन में जीतने के लिए सरकार के द्वारा जो मुहैया या सरकार के द्वारा जो सुविधाएं दी जाती हैं या उनका उपयोग करते हैं अपने चुनाव को जीतने के लिए, तो इसका काफ़ी गलत इस्तेमाल किया जाता है। तो चुनाव में सुधार की किन किन चीज़ों में आवश्यकता है, किन किन चीज़ों में नीड है। सबसे पहला एग्जिट पोल पर प्रतिबंध लगाना, कि इलेक्शन के टाइम पे अलग अलग मीडिया चैनल्स के द्वारा ये दिखाया जाना कि भाई ये पार्टी जीत सकती है, इसके जीतने के इतने चांसेस है, इसको इतनी सीटें मिलेगी, इसको इतनी परसेंटेज सीट मिल सकती है। तो इससे लोग काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि, क्योंकि मीडिया चैनल्स में जिसको जीतता हुआ दिखाया जाता है लोग उसी को वोट देकर आ जाते हैं, इससे निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, इसलिए इसको बंद कर देना चाहिए। एंड चुनावी खर्च पर सीलिंग। नेक्स्ट है चुनावी खर्चों पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, यानी कि रेस्ट्रिक्शन लगाना चाहिए। आज क्या है कि इलेक्शन के टाइम पे करोड़ों रुपए उड़ा दिए जाते हैं, फिजूल खर्चे किए जाते हैं, उसके बाद जो जीत कर आता है वो उन खर्चों को सरकारी खजानों से लूट कर निकालता है। यही सिलसिला चला आ रहा है आज़ादी के बाद से अब तक। तो इलेक्शन में कितना खर्च कर सकते हैं कैंडिडेट, ये डिसाइड किया गया है राज्य के चुनाव में या केंद्र के चुनाव में, यानी कि सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के इलेक्शन में। बट अगर कोई इससे ज़्यादा करता है तो उसका जो चुनाव है उसको रद्द कर देना चाहिए। आज भी लोग इलेक्शन को हल्के में ले लेते हैं।
और जो उनका साथी देने जा रहा है या महिलाओं के जो पति देने जा रहे हैं, बस वही सुनकर वो इलेक्शन में वोट देकर आ जाते हैं। बट ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जो अच्छा लग रहा है, जो कैंडिडेट हमारे लिए सही है, हमें इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। ये सभी चीज़ें देखकर हमें वोटिंग करना चाहिए, क्योंकि जो चुनकर आने वाले हैं वो हम पे रूल करेंगे और उनकी एक गलत नीति हम सबको बर्बाद कर सकती है। तो इसलिए वोटिंग को हल्के में नहीं लेना चाहिए। जागरूक होंगे लोग, सही जानकारी लोगों को मिलेगी। अगर लोगों को सही सही इन्फॉर्मेशन मिलेगी मीडिया के द्वारा, चैनल्स के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा, इन न्यूज़पेपर मैगजीन्स के द्वारा, तो लोग ये सही डिसीजन ले पाएंगे कि उनके लिए कौन सा कैंडिडेट सही है और कौन गलत है। तो इसलिए ये चीज़ ज़रूरी हो जाता है। नेक्स्ट, नोटा का जो यूज है ये बढ़ता जा रहा है। नोटा का मतलब क्या होता है कि जितने भी कैंडिडेट खड़े हुए हैं इलेक्शन में, इसमें से हमें कोई भी पसंद नहीं है, तो इसलिए ऐसे वोटर्स क्या करते हैं, नोटा का बटन प्रेस करके आ जाते हैं। इससे क्या होता है कि वोट किसी को नहीं जाता। इसका मतलब ये हुआ कि इनमें से कोई भी कैंडिडेट हमें पसंद नहीं है। आजकल काफ़ी यूथ जो है नोटा का यूज़ कर रहे हैं, नन ऑफ द अबव, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं, यानी कि ऊपर दिए गए कैंडिडेट में से कोई भी हमें पसंद नहीं है, इसलिए इसका जो यूज़ बढ़ रहा है डेमोक्रेसी के अंदर अब लोगों के पास ये ऑप्शन है। बट इसका बढ़ता हुआ यूज़ हमें ये बताता है कि ऐसे कैंडिडेट खड़े हो रहे हैं जिनके ऊपर काफ़ी सारे क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं, रेप के केसेस चल रहे हैं, मर्डर के केसेस चल रहे हैं, ऐसे लोग विधानसभा और इंडियन पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं। तो इसके लिए एक कठोर कानून बनना चाहिए जिससे कि, कि ऐसे लोग हमारे देश का कानून ना बनाए बल्कि जेल में हो। नेक्स्ट है, टेक्नोलॉजी का यूज़ कर कर आज काफ़ी सारे डुप्लीकेट एंट्रियाँ करवाई जाती है इलेक्शन के टाइम पे, फर्जी वोटें डलवा दी जाती है ताकि ऐसा ना हो और गवर्नमेंट यानी कि इलेक्शन कमीशन को चाहिए और ऐसे लोग वोटों का पता कर कर ऐसे कैंडिडेट की पहचान कर कर उनका चुनाव रद्द कर दिया जाए। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और काफ़ी ईजी और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन की घोषणा किसने की, इसका इंडियन सोसाइटी पर बड़े प्रभावों का वर्णन कीजिए। यानी कि who announce the partition of Bengal, describe its impacts on Indian society. देखो, बंगाल विभाजन की घोषणा लॉर्ड कर्जन के द्वारा की गई, जो उस टाइम पे एक अंग्रेज अधिकारी के रूप में भारत में शासन कर रहे थे। तो इन्होंने ही बंगाल विभाजन की घोषणा करी। कब? 1905 में की। तो पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया। एंड सेकंड पॉइंट में क्या पूछा गया है, इंडियन सोसाइटी यानी कि भारतीय समाज पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, आपको ये बताना है। देखो, भारतीय समाज पे जो इसका प्रभाव पड़ा है वो यहाँ पे आपको लिखा गया है कि पॉइंट के अंदर फर्स्ट पॉइंट क्या है, विभाजन ने यानी कि पार्टीशन ने पूरे भारत में हिंदू मुस्लिम के बीच में गुस्सा पैदा कर दिया, क्योंकि इससे जो हिंदूज की जो सेंटिमेंट्स है काफ़ी ठेस पहुंचा, क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था कि हिंदू और मुस्लिम के वेस्ट पे पार्टीशन हुआ था और इसी को वेस्ट बनाकर ये पार्टीशन किया गया, जिसकी वजह से जो मुस्लिम मेजोरिटी है उसको प्लस हिंदू मेजोरिटी इलाके को पार्टीशन कर दिया गया और लोग काफ़ी नाराज़ हुए थे इससे और विद्रोह होने स्टार्ट हो गए थे। अलग अलग जगह पे इसका विरोध भी किया गया था। फाइनली वो लॉर्ड कर्जन के द्वारा जब पार्टीशन किया गया तो ये भागकर ब्रिटेन चला गया, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा विद्रोह यानी कि मूवमेंट होने स्टार्ट हो गए थे। और जब ये विरोध शांत नहीं हुआ तो 1911 में ये जो पार्टीशन किया गया था इसको वापस रद्द कर दिया गया, यानी कि इस पार्टीशन को कैंसिल कर दिया गया। तो इस तरीके से स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट चलाया गया ताकि बंगाल का जो पार्टीशन हुआ था ये रुक जाए और हम स्वदेशी को अपनाएं, यानी कि अपने ही देश की चीज़ों को
प्रमोट करे। रेडिकल नेशनलिज्म ये बंगाल से स्टार्ट हुआ था, क्योंकि यहाँ पे बाल पाल लाल, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय, इन तीनों का महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन था इसके अंदर, ठीक है। नेशनल लेवल पर प्रोटेस्ट किया गया था और डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी थी अंग्रेजों की, सबसे पहले यहीं से शुरुआत हुई थी, जिसका आउटकम 1947 में निकला, जिसकी वजह से भारत का पार्टीशन हुआ, क्योंकि अंग्रेजों का मकसद ही था भारत को दो टुकड़ों में तोड़ देना, ठीक है। आई होप आपके क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए हम बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए, यानी कि explain the process of unification of Germany. जिस तरीके से इटली भी अलग अलग पार्ट्स में बटा हुआ था, सेम उसी तरीके से जर्मनी भी अलग अलग पार्ट्स में बटा हुआ था, यानी कि अलग अलग राज्यों में बटा हुआ था। तो जर्मनी का जो एकीकरण है वो बिस्मार्क ने किया, जैसे कि जोसेफ मेजनी के द्वारा इटली का एकीकरण किया, यानी कि यूनिफिकेशन किया गया। तो इस तरह के जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया। बिस्मार्क ने जर्मनी के एकीकरण के लिए नई नीति अपनाई थी, जिसके चलते उन्हें man of blood and iron भी कहा जाता है। बिस्मार्क लोकतंत्र यानी कि डेमोक्रेसी का अपोज करता था और डिक्टेटरशिप यानी कि तानाशाही, जहाँ पे एक ही इंसान की शासन हो, जहाँ पे सिर्फ एक ही इंसान की चले, इसका समर्थन यानी कि इसका सपोर्ट करता था। बिस्मार्क का उद्देश्य था प्रशा को शक्तिशाली राष्ट्र बनाकर उसके नेतृत्व में जर्मनी का एकीकरण करना, और इसका सेकंड पर्पस था ऑस्ट्रिया को जर्मन परिसंघ से बाहर निकालना, क्योंकि एकीकरण के मार्ग में सबसे बड़ा जो बाधक था वो ऑस्ट्रिया था, और यही ऑस्ट्रिया इटली के एकीकरण यानी कि यूनिफिकेशन में भी रुकावट था। साथ ही बिस्मार्क चाहता था कि यूरोप का सबसे पावरफुल कंट्री जर्मनी बने। तो बिस्मार्क की जो नीति थी वो क्या थी ये बताना है आपको। देखो परसा यानी कि पर्सिया, परसा की सैनिक शक्ति में वृद्धि कर कूटनीति का सहारा लेकर उसने जर्मन राज्यों के एकीकरण कार्य को पूरा किया, यानी कि इसने कूटनीति के साथ और अपनी पावर को बढ़ाकर यूनिफिकेशन करना स्टार्ट किया। और देखते ही देखते जो अलग-अलग स्टेट में बटे हुए थे वो सभी स्टेट एक हुए और फाइनली बिस्मार्क के द्वारा जितने भी स्टेट थे उन सबको एक करके एक राष्ट्र बनाया गया, और इस तरह के जर्मनी का यूनिफिकेशन यानी कि जर्मनी एक होगी। तो सिंपल आपको इसमें यही बताना है, छोटे-छोटे पार्ट्स में जर्मनी बटा हुआ था, सबका अपना अपना राजा हुआ करता था, कोई किसी के नहीं मानता था और आपस में सब वॉर करते रहते थे ये डिसाइड करने के लिए कि कौन सबसे शक्तिशाली है यानी पावरफुल है। और फाइनली आगे चल के बिस्मार्क के द्वारा जब इन सबको एक किया गया तो एक राष्ट्र बना, एक देश बना जिसका नाम था जर्मनी। क्लियर है? चलिए आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बाकी आपको जो मैं नोट्स दिखा रहा हूँ ये नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, इसके लिंक नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए, आपके सामने ये नोट्स ओपन हो जाएगा और इनको आप एक एक करके रीड कर लेना, आपको सारे टॉपिक्स समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद के कार्यों का वर्णन कीजिए। Describe the functions of the Indian parliament. भारतीय संसद का काम होता है देश के लिए कानून बनाना। तो मेन मेन जो काम है उन फंक्शंस को हम डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले राज्यों से संबंधित शक्तियाँ क्या क्या है इसके पास। देखो नए राज्यों को बनाना, कोई राज्य बना हुआ है उसको ख़त्म करना, राज्यों का बॉर्डर बढ़ाना घटाना, ये सारे काम इंडियन पार्लियामेंट का है। जितने भी देश के लिए कानून बनते हैं वो देश के संसद में ही बनते हैं, पार्लियामेंट में। और पार्लियामेंट भारत के अंदर दो हाउसेस है पार्लियामेंट में। पहला है लोकसभा, जिसको लोअर हाउस कहा जाता है यानी कि निचली सदन,
दूसरा है राज्यसभा, जिसको अपर हाउस कहा जाता है, यानी कि ऊपरी सदन। जो भी कानून पहले लोकसभा में पास किया जाता है उसको फिर राज्यसभा में पास किया जाता है। जब वो दोनों हाउस में पास हो जाता है देन उसके बाद प्रेसिडेंट के यानी कि देश के राष्ट्रपति के पास जाता है सिग्नेचर के लिए, और जब राष्ट्रपति सिग्नेचर कर देता है तो वो बिल कानून यानी कि एक लॉ बन जाता है और सभी को उसको फॉलो करना होता है। संविधान में संशोधन की शक्ति पार्लियामेंट को दी गई है। अगर संविधान में कोई चेंज करना है तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 368 के तहत इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा चेंज किया जा सकता है। या कोई भी कानून पहले बना हुआ है उसको ख़त्म करना है तो ख़त्म किया जा सकता है, या कोई कानून बनाना है तो बनाया भी जा सकता है। बट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर है वो चेंज नहीं किया जा सकता। जैसे कि डेमोक्रेसी, सेक्युलरिज्म, ये सारे ऐसे कॉन्सेप्ट है, ये ज़रूरी है। फंडामेंटल राइट्स ये सब खत्म नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन जो लगता है कि समय की मांग है, समय के अनुसार ये कानून बनाना चाहिए, जैसे कि सरकार ने जीएसटी बनाया तो आर्टिकल 368 के तहत ही संविधान में चेंज किया गया, जीएसटी इंप्लीमेंट किया गया। जैसे कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बाद या जब भी ऐसा कोई कानून लाया जाता है तो संविधान में चेंज किया जाता है पहले, ठीक है। नेक्स्ट है कार्यपालिका संबंधी शक्तियाँ, यानी संसद के मेंबर्स में मंत्री परिषद यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मेंबर्स भी बैठते हैं और संसद सदस्य कई प्रस्ताव के माध्यम से जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि जो प्रधानमंत्री साथ ही जो मिनिस्टर्स होते हैं उनके ऊपर कंट्रोल रखते हैं, इनसे क्वेश्चंस कर कर एंड निर्वाचन संबंधी कार्य। पार्लियामेंट के द्वारा वोट भी किया जाता है, यानी कि देश का जो राष्ट्रपति है और उपराष्ट्रपति है इसका इलेक्शन भी लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स के द्वारा मिलकर ही किया जाता है। साथ ही इसमें राज्य के विधानसभा के मेंबर्स भी शामिल होते हैं। नेक्स्ट है संसद की विधायी प्रक्रिया, यानी कि कोई भी कानून का निर्माण करना है, कोई कानून बनाना है तो लोकसभा, फिर राज्यसभा, देन राष्ट्रपति का सिग्नेचर, ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तभी जाके कोई कानून बन पाता है। इसलिए संसद के द्वारा जो कानून बनाया गया है ये सभी को मानना होता है। और ये कानून संविधान के अकॉर्डिंग है या नहीं, ये जांच करती है सुप्रीम कोर्ट, जिसको हम क्या कहते हैं, न्यायिक सक्रियता कहते हैं, यानी कि जुडिशियल रिव्यू कहते हैं। अगर संविधान के अकॉर्डिंग नहीं पाया जाता, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं पाया जाता, तो सुप्रीम कोर्ट संसद के द्वारा बनाए गए कानून को ख़त्म कर देती है। अगर संविधान के अकॉर्डिंग है तो सुप्रीम कोर्ट भी उसका सपोर्ट करती है। तो संविधान की रक्षा करने का राइट सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है। कानून बनाने का अधिकार यानी कि लॉ मेकिंग का जो राइट्स है वो देश के पार्लियामेंट को दिया गया है, जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर, सभी मिनिस्टर्स और सभी एमपी यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एमपीज बैठते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार देश के लिए कानून कौन बनाती है? देश की संसद बनाती है, जो पूरे देश के लिए कानून बनाती है। लेजिस्लेटिव इसके फंक्शंस, एग्जीक्यूटिव फंक्शंस है एंड फाइनेंशियल फंक्शन, जैसे बजट वगैरह पास करना, ये सब संसद के ही अंदर होता है। देश के लिए छोटे बड़े जितने भी कानून हैं वो सभी संसद के अंदर ही बनाए जाते हैं, खत्म किए जाते हैं, चेंज किए जाते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक समाज में चुनावों की भूमिका का वर्णन कीजिए। Describe the role of elections in a democratic society. देखिए, लोकतंत्र के अंदर इलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। अगर इलेक्शन नहीं हो रहा है तो समझ लो वो देश डेमोक्रेटिक यानी कि लोकतांत्रिक है ही नहीं।
और इलेक्शन हो रहा है तो किस चीज़ के बेस पे हम इलेक्शन देंगे, हमें पता कैसे चलेगा कि ये कैंडिडेट किस पॉलिटिकल पार्टी का है। तो इसलिए एक डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर इलेक्शन होना जरूरी है, उतना ही जरूरी है पॉलिटिकल पार्टी का होना, और दो या दो से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी का होना जरूरी माना जाता है डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर, जिससे कि लोगों के पास ये अल्टरनेटिव ऑप्शन हो कि अगर उसको एक पसंद नहीं है तो वो दूसरे को दे सके, अगर दूसरा पसंद भी नहीं है तो वो तीसरे को वोट दे सके। और पॉलिटिकल पार्टी का रोल ये होता है कि वो एक आइडियोलॉजी के साथ जनता के सामने अपना मैनिफेस्टो रखती है, उनको अपनी बातें बताती है, अपनी पॉलिसीज़ बताती है कि हम ये करेंगे, और फाइनली चुनाव के लिए कंपटीशन करते हैं, सभी अपने मुद्दे को जनता के सामने लेकर जाते हैं और कंपटीशन के बाद जिसको जनता पसंद करती है उनको वोटिंग करती है। इलेक्शन के टाइम पे कैंपेनिंग करते हैं ये, और जो जीतती है वो फाइनली अपनी सरकार बनाती है। तो इस प्रकार लोकतांत्रिक समाज में चुनाव की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि जनता डायरेक्ट शासन नहीं कर सकती, क्योंकि जनता खुद अपना कानून नहीं बना सकती, जनता के लिए कैंडिडेट कानून बनाए इसलिए ही इलेक्शन किया जाता है, क्योंकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन में अगर लोग खुद ही कानून बनाने लग जाएंगे तो सब अपनी अपनी चलाएंगे और कोई कानून नहीं बन पाएगा। इसलिए इलेक्शन का सिस्टम आया, क्योंकि पहले क्या था, डायरेक्ट डेमोक्रेसी था, जनता अपना कानून खुद बनाया करती थी, क्योंकि पॉपुलेशन 400 से 500 हुआ करता था। बट अब क्या है कि एक गांव की पॉपुलेशन ही सिर्फ 4 से 5 लाख होती है, इसलिए ये लोग मिलकर वोट कर देते हैं और जो जीत कराते हैं वो इनके लिए कानून बनाते हैं। तो जिनको हमने वोट दिया है इसका मतलब हुआ कि हमने उनको अपनी सहमति दे दी है, तो जो वो कानून बना रहे हैं वो सही बना रहे हैं और हमारे इंटरेस्ट में बना रहे हैं। तो थियोरेटिकल तो ये है, बट प्रैक्टिकल कभी कभार इसके अपोजिट हो जाता है। कानून वो ऐसा बना रहे होते हैं जो जनता नहीं भी चाहती है, ठीक है, तो ये चीज़ है, बट वो दोबारा जीत क्या नहीं पाते हैं फिर, इसलिए हमेशा जनता की सुनकर ही चलना चाहिए। क्लियर है? तो यह है लोकतंत्र के अंदर इलेक्शन का इंपॉर्टेंस। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत तथा विश्व में आतंकवाद से निपटने के लिए बनाई गई भारत सरकार की नीतियों का परीक्षण कीजिए, यानी कि examine the strategy of the government of India employed to deal with terrorism in India as well as in the world, यानी कि टेररिज्म से निपटने के लिए इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं। देखो, भारतीय संविधान के अंदर फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं लोगों को, और फंडामेंटल राइट्स में जो आर्टिकल है 21, इसका साफ मतलब है कि सभी को जीवन का अधिकार है, राइट टू लाइफ है, और किसी भी इंसान के लाइफ को छीनने का अधिकार किसी का भी नहीं है। और आतंकवादी क्या करते हैं, टेररिज्म के द्वारा दहशत फैलाकर ये गवर्नमेंट से अपनी बातों को मनवाते हैं, प्लेन हाईजैक कर कर, किडनैपिंग कर कर, खून खराबा कर कर अपनी बातों को मनवाने के लिए लोगों में दहशत फैलाने का ये काम करते हैं। बट टेररिज्म सिर्फ एक देश का मुद्दा नहीं है, दुनिया के सभी देश एक साथ मिलकर टेररिज्म से लड़ेंगे तभी कुछ हो सकता है। बट भारत ने निपटने के लिए क्या किया है, इस क्वेश्चन में आपको यही बताना है। सबसे पहला पॉइंट इसमें क्या है, पहला पॉइंट है व्यापक एकीकृत सीमा प्रबंधन प्रणाली, यानी कि भारत के द्वारा अवैध घुसपैठ, यानी कि बांग्लादेश से या अलग-अलग भारत के बॉर्डर पे जो अवैध यानी कि इलीगल रूप से जो लोग घुस आते हैं, तो ऐसे लोग भारत के लिए खतरा पैदा करते हैं। इसलिए सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के द्वारा इन पे कड़ी निगरानी भी रखी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम 1967। इस एक्ट के तहत गैर कानूनी गतिविधियों के प्रभावों को रोकने के लिए ये एक्ट बनाया गया। अगर किसी पे डाउट होता है तो उसको ये काम करने से रोका जा सकता है, ये पूरा राइट है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट क्या है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। ये क्या करती है, टेररिस्ट यानी कि आतंकवादियों से लड़ने के लिए एक विरोधी टास्क फोर्स बनाती है और उनसे लड़ती है, किसी भी स्टेट में जाकर ये एक्शन ले सकती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फोर्थ पॉइंट, आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति। भारत टेररिज्म से लड़ने के लिए कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। आतंकवाद के मुद्दे को हमेशा भारत ने गंभीरता से लिया है और दुनिया के सामने ये साबित किया है कि भारत आतंकवाद के पूरे खिलाफ है और उन देशों के भी अपोज में भारत बोलता है जो आतंकवाद का सपोर्ट करते हैं, जैसे पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। तो अलग-अलग टाइम पे जो भी देश आतंकवादियों को सपोर्ट करते पाए जाते हैं, भारत ने हमेशा से उन देशों का नाम खुले रूप से लिया है। फिफ्थ पॉइंट क्या है, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पर व्यापक अभिसमय सी सी आई टी, यानी कि 1996 में एक रिपोर्ट रेडी किया गया, इसमें यह कहा गया कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए हमें एक कानून बनाना होगा जिसको सख्ती से पालन भी करवाना होगा। आखिर आतंकवाद को दूर कैसे किया जा सकता है, इसका सुझाव क्या है। सबसे पहला तो इंटरनेशनल सपोर्ट मिलना चाहिए, यानी कि अगर इंटरनेशनल सपोर्ट नहीं मिलता है, अगर एक कंट्री कहता है कि भाई आतंकवाद तो तुम्हारा मुद्दा है, हम तो भाई बिल्कुल दूर है आतंकवाद से, हमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता, ऐसा नहीं हो सकता। जो देश आतंकवाद को पाल रहा है, एक ना एक दिन वही आतंकवाद उसके गले के कांटे बन के रह जाती है। क्योंकि जब पाकिस्तान के अंदर आतंकवादियों ने अटैक करके 132 स्टूडेंट्स को मार डाला, पाकिस्तान के होश उड़ गए। आज भी पाकिस्तान आतंकवादियों को सपोर्ट करता है, उनको ट्रेनिंग देता है। आज भी कई वेस्टर्न कंट्रीज अपने हथियारों को बेचने के लिए, प्रमोट करने के लिए आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं, क्योंकि ये हथियार बेचते हैं, वेपन्स बेचते हैं। अगर दुनिया में शांति पैदा हो जाएगी तो इनके हथियार कौन खरीदेगा? इसलिए ये वेस्टर्न कंट्री भी चाहते हैं कि दुनिया भर के अंदर युद्ध या वॉर होते रहे, तभी तो इनके हथियार बिकेंगे। इसलिए इंटरनेशनल सपोर्ट मिलना जरूरी है और सभी को सपोर्ट करना इसमें जरूरी है। एंड आतंकवादी को दूर करने के लिए हमें लो, लोगों को मोरल शिक्षा देना होगा। और गरीबी की वजह से भी लोग टेररिस्ट बन जाते हैं, मोरल एजुकेशन ना मिलने से उनका माइंड वॉश कर दिया जाता है। अब उनको ये लगने लगता है कि कुछ भी नहीं है भाई, और देखते ही देखते वो सरकार यानी कि देश के अगेंस्ट में खड़े हो जाते हैं। बाहरी शक्तियों का कठोरता से दमन करना होगा, जनता में अवेयरनेस फैलाना होगा, सीमाओं पर हमें कठोरता के साथ नियंत्रण करना होगा ताकि कोई बाहरी रूप से भारत में ना आ जाए। एंड पॉलिटिकल यूनिटी बना के रखना होगा, कहीं कोई पॉलिटिकल लीडर किसी आतंकवाद का सपोर्ट तो नहीं कर रहा, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना होगा। तो इस प्रकार आतंकवाद से लड़ा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मुगल काल की चित्रकला के स्वरूप की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the state of painting during Mughal period. देखो मुगल काल में जो पेंटिंग्स बनाई गई है वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स हुआ करती थी, क्योंकि उस टाइम पे पेपर पे जो पेंटिंग्स बनाई जाती थी उनका काफ़ी इंपॉर्टेंस आज तक बना हुआ है। सिक्सटीन से लेकर एटीन सेंचुरी की बात है जिस टाइम पे ये पेंटिंग्स बनाई गई है। तो मुगल काल के दौरान जो पेंटिंग्स बनी है तो उन पेंटिंग्स की क्या क्या खास बात है उनकी बात करते हैं हम। सबसे पहले अकबर के टाइम पे टोटल सत्रह पेंटर्स हुआ करते थे, यानी कि चित्रकार हुआ करते थे।
जो पेंटिंग्स बनाया करते थे। इसमें अबुल फजल का नाम भी आता है। तो ऐसे एक नहीं अनेक मुगल पेंटर्स रहे हैं मुगल पीरियड के दौरान। तो मुगल काल के चित्रों ने अकबर के शासनकाल में विकास में बड़े पैमाने पर अनुभव किया, यानी कि अकबर के टाइम पे पेंटर्स यानी कि जो पेंटिंग है इसका काफ़ी डेवलपमेंट हुआ, इसमें आपको यही बताना है। एंड अकबर द्वारा शुरू की गई सबसे प्रारंभिक पेंटिंग परियोजनाओं में से तूतीनामा महत्वपूर्ण थी, जिसमें 52 भागों में, जिसको 52 पार्टों में डिवाइड किया गया था। यानी कि अकबर के टाइम पे जो पेंटिंग की योजनाएं प्लानिंग की गई थी उसका नाम था तूतीनामा। अकबर के समय में पहली बार भित्ति चित्रकारी का उपयोग किया गया था, यानी कि भित्ति चित्रकारी, इसमें कलर को इस तरीके से यूज़ किया जाता है तो देखने में रियलिस्टिक लगता है, ऐसा लगता है कि कोई रियल इंसान को पेंटिंग में उतार दिया गया हो। और अकबर के टाइम पे जो पेंटिंग बनाई गई है इसमें राजपूत चित्रकला का इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि अकबर के द्वारा राजपूत से अच्छे रिलेशन बनाना, राजपूतों में शादी करना, इस, इसकी वजह से मुगलों में जो पेंटिंग बनाई जाती थी उसके ऊपर भी राजपूत के रिलेशन का, राजपूत के पेंटिंग का काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा। तो इसकी कुछ विशेषता थी, इसको कहीं काफ़ी महीन काम, इसके कुछ विशेषता, इसके कुछ फीचर्स हैं, जैसे कि मुगल चित्रकला, मुगल पेंटिंग पे काफ़ी बारीकी से काम किया जाता था। इस काल की अधिकतर पेंटिंग कागज़ पे बनाए जाते थे। मैं आपको कुछ पेंटिंग दिखाता हूँ जिससे कि आपको देखने में समझ में आए। ये, ये कुछ पेंटिंग्स है जो मुगल पीरियड के दौरान बनाए गए हैं। आप इस पेंटिंग को देख सकते हो, इसलिए इसको भित्ति चित्र कहा जाता है, जिसके, जिसको कागज़ पे बनाया जाता था। और इस पेंटिंग की अपनी ही कुछ खासियत है। ये देखिए आप, ये सारे पेंटिंग्स मुगल पीरियड के दौरान बनाए गई पेंटिंग्स हैं। इसमें बीच में राजा हुआ करते थे, और जिसमें इनका जो पहनावा है वो राजपूत लोगों से काफ़ी मिलता जुलता है, जो कि उस टाइम पे अच्छे रिलेशन की वजह से ऐसा हो पाया था। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो, ये सारे मुगल काल के ही पेंटिंग्स हैं जो उस टाइम पे बने हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1871 में हुए फ्रैंको पर्शियन युद्ध के परिणामों की व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the consequences of Franco Prussian war of 1871। 1871 में जो वॉर हुआ था फ्रांस और पर्शिया के बीच में, इसका क्या इम्पैक्ट हुआ आपको ये बताना है। पर्शिया का मतलब सिंपल आप जर्मनी से समझना, आपको कन्फ्यूजन नहीं होना इसमें, ठीक है। मान लो फ्रांस और जर्मनी के बीच में युद्ध हुआ, ठीक है, क्योंकि पर्शिया जर्मनी का ही पार्ट है जो आगे चल के जर्मनी में ही शामिल हो गया था, ठीक है। तो हुआ क्या, 1871 में फ्रैंको यानी कि फ्रांस और पर्शिया, जिसको हम जर्मनी कह रहे हैं, मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में डाल दिया, तो इन दोनों के बीच में वॉर हुआ और इस वॉर में पर्शिया जीत गया, यानी कि जर्मनी जीत गया। और जर्मनी के जीत जाने के बाद इसने फ्रांस के दो शहर अलास्का और लोरेंस पे इसने कब्जा कर लिया, यानी कि अलास्का और लोरेंस अब हो गया जर्मनी का, जिसको ओल्सेस एंड लोरेंस के नाम से जाना जाता था। एंड साथ ही मेज, स्टोसवर्ग ये भी इसको मिले, बट अलास्का और लोरेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। और ये युद्ध चलता है 19 जुलाई 1870 से लेकर टेंथ ऑफ मई 1871 तक, जिसको फ्रैंको पर्शियन वॉर के नाम से जाना जाता है। और जर्मनी ने जिस एरिया को जीता, जो फ्रांस का एरिया था, तो उस एरिया में जर्मन लैंग्वेज को इम्पोज कर दिया, यानी कि वहाँ के लोगों, वहाँ के स्कूल्स के अंदर ये कंपलसरी कर दिया कि अब से जर्मन लैंग्वेज पढ़ाया जाएगा। तो इस तरीके से जर्मनी यानी कि पर्शिया की इसके अंदर जीत हुई। तो यही आपको इसमें बताना है। और यहीं से स्टार्ट होती है
जर्मनी का यूनिफिकेशन एंड इटली का यूनिफिकेशन, यानी कि इटली का एकीकरण, जो कि हमने अभी अपने पहले के क्वेश्चंस में भी देखा। तो इस प्रकार से हमारा फ्रैंको पर्सिया वॉर था जो कि 1871 में लड़ा गया, ठीक है, जिसमें पर्सिया की जीत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the powers of the president of India. देखो, भारत के राष्ट्रपति को संविधान के द्वारा अनेक अधिकार यानी कि पावर्स दी गई है, बट राष्ट्रपति इन पावर्स का यूज देश के प्रधानमंत्री और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के सजेशन के अकॉर्डिंग ही कर सकता है। तो चलिए अब एक एक करके हम देखते हैं कि वो पावर कौन-कौन से हैं जो राष्ट्रपति को दी गई है। देखो, सबसे पहले प्रधानमंत्री के सलाहकार, मंत्री परिषद के जो सदस्य होते हैं, इन सबको मनोनीत यानी कि नॉमिनेट भी प्रेसिडेंट ही करता है, यानी कि इन सबको शपथ दिलाता है, ठीक है। ओथ कौन दिलाता है? ओथ इन सबको प्रेसिडेंट के द्वारा ही दिलवाया जाता है। इसके बाद सर्वोच्च और उच्च न्यायालय के जो जितने भी न्यायाधीश होते हैं, चीफ जस्टिस होते हैं, उनको भी नॉमिनेट देश का प्रेसिडेंट ही करता है। बट ये जो भी काम कर रहा है ये देश के पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के सजेशन के अकॉर्डिंग कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब अपने मन मर्जी से राष्ट्रपति ऐसे काम नहीं कर सकता, इसमें सजेशन लेना ही पड़ेगा। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की भी नियुक्ति करता है, भारत के महान्यायवादी और राज्य के जो गवर्नर होते हैं, रा-, राज्यपाल, इनके भी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा ही किया जाता है। तो अपॉइंटमेंट का ये काम करता है प्रेसिडेंट, ठीक है। एंड भारत का जो सबसे सुप्रीम पोस्ट है वो देश का प्रेसिडेंट का ही होता है। नेक्स्ट है विधायी शक्तियाँ, कि legislative powers of the president. अधिवेशन बुलाना, संसद के अंदर कोई कार्रवाई करवाना, भाषण देना, ये सारे काम राष्ट्रपति के द्वारा ही किए जाते हैं। जैसे कि लोकसभा को भंग करना, नए राज्यों को बनाना, उनकी सीमाओं को चेंज करना, कोई विधेयक पेश करना पार्लियामेंट के अंदर, इन सब में राष्ट्रपति की ही सहमति चाहिए होती है। और जब भी कोई भी लोकसभा एंड राज्यसभा से पास हो जाता है, देन उसको प्रेसिडेंट के पास सिग्नेचर के लिए भेजा जाता है और प्रेसिडेंट के सिग्नेचर कर देने के बाद वो बिल कानून बन जाता है। इसके बाद है न्यायिक शक्तियाँ। न्यायिक शक्तियाँ में क्या आता है, राष्ट्रपति के द्वारा ऐसी सज़ा को क्षमा भी किया जा सकता है, माफ़ भी किया जा सकता है जो सज़ा दी गई है किसी भी इंसान को, चाहे मृत्युदंड की सज़ा हो या उम्र कैद की सज़ा हो। मृत्युदंड को उम्र कैद में भी बदल सकता है, ये इसके पास पावर है। ये सारे काम वो देश के प्रधानमंत्री के सजेशन के अकॉर्डिंग ही करता है। राष्ट्रपति की सैन्य शक्तियाँ, देखो राष्ट्रपति तीनों सेना का चीफ होता है, वायु सेना, थल सेना और जल सेना, इन तीनों सेनाओं का वो चीफ होता है, ठीक है। एंड आपातकालीन शक्तियाँ, तो मिलिट्री पावर में तो हमने देख लिया, chief of the army, chief of the navy and chief of the air force. But emergency powers की जब हम बात करते हैं तो तीन तरीके से भारत में इमरजेंसी लगाई जाती है। पहला इमरजेंसी है आर्टिकल 352 के तहत, जब भी भारत का किसी और देश के साथ वॉर हो जाए, खून खराबा हो जाए, जिसमें संभाला भी नहीं जा सकता हो, उस कंडीशन में इमरजेंसी लगाया जा सकता है। वॉर की कंडीशन में आर्टिकल 352 लगाया जाता है, जो कि प्रेसिडेंट की सहमति से ही लगाया जाता है, यानी कि सिग्नेचर प्रेसिडेंट के द्वारा ही किया जाता है। ये तब लगाया जाता है जब भारत के किसी भी स्टेट के अंदर सरकार मेजोरिटी के साथ नहीं चल रही हो, कॉन्स्टिट्यूशनल के अकॉर्डिंग नहीं चल रही हो, उस टाइम पे उस स्टेट के अंदर प्रेसिडेंशियल रूल लगाया, लगा दिया जाता है, यानी कि राष्ट्रपति के द्वारा उस स्टेट का शासन किया जाएगा। इसको बोलते हैं आर्टिकल 6 के तहत। एंड नेक्स्ट है आर्टिकल 360, ये लगाया जाता है फाइनेंशियल क्राइसिस के टाइम पे, जब आर्थिक संकट आ जाए भारत में तब लगाया जाता है। आर्टिकल 356 का भी यूज किया गया है, बट आज तक आर्टिकल 360 का यूज नहीं किया गया, क्योंकि भारत के अंदर पैसे की कमी तो है नहीं, भारत के लोगों में तो सिर्फ नीयत की कमी है, ये चीज़ हमें ध्यान रखना है, ठीक है। एंड इसके बाद है राष्ट्रपति की वीटो शक्तियाँ। राष्ट्रपति वीटो भी कर सकता है, यानी कि अगर राष्ट्रपति के पास कोई बिल भेजा गया है सिग्नेचर करने के लिए, तो अगर उसको लगता है कि इसमें कुछ कमी है तो उसको वापस भेज सकता है अपने विचार करने के लिए। अगर सेकंड टाइम में कोई बिल आ गया राष्ट्रपति के पास तो उसको साइन करना ही पड़ेगा, बट फर्स्ट टाइम में अगर वो अपने पास उस बिल को रख लेता है, अगर वो बिल कोई मनी बिल नहीं है तो वो हमेशा के लिए अपने पास रख सकता है, जब उसका मन करे तभी भेजेगा वो, तो वो वीटो कर सकता है, इसको वीटो कहा जाता है। एंड निलंबित वीटो, इस वीटो शक्ति के अंतर्गत राष्ट्रपति किसी विधेयक को संसद के पास दोबारा विचार करने के लिए भेज सकता है। पॉकेट वीटो, इस वीटो शक्ति के तहत राष्ट्रपति किसी विधेयक पर ना अनुमति देता है और ना ही अनुमति देने से इनकार करता है और ना ही पुनर्विचार हेतु संसद के पास भेजता है। यानी किसी विधेयक को अनिश्चित काल के लिए अपने पास, यानी कि यानी कि लाइफ टाइम के लिए भी चाहे तो ये अपने पास विधेयक रख सकता है देश का राष्ट्रपति। राष्ट्रपति को पाँच साल के लिए चुना जाता है, हर पाँच साल में चुनाव होता है और इसके चुनाव के अंदर देश के लोकसभा के मेंबर एंड राज्यसभा के मेंबर और विधानसभा के जो विधायक हैं, जो चुने हुए यानी कि इलेक्टेड जो मेंबर हैं, वो इसका इलेक्शन करते हैं विधानसभा के। तो तीनों हाउसेस के मेंबर इसके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, जनता डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं करती है। क्लियर है? तो ये काम होता है देश के राष्ट्रपति का, यानी कि प्रधानमंत्री जो भी काम कर रहा है वो राष्ट्रपति के नेम से ही सारा काम करता है। एंड राज्य का जो राज्यपाल है वही सेम कंडीशन है देश के राष्ट्रपति का, ठीक है, जो कि हमने ऊपर पढ़ा भी गवर्नर के रूप में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय समाज पर सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलनों के प्रभावों का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the impacts of social and religious reform movements on the Indian society. देखो जब अंग्रेजों का काल भारत में चल रहा था तो अंग्रेजों के टाइम पे भारत में कई ऐसे कुप्रथाएं चल रही थी, जैसे कि सती प्रथा, महिलाओं का सती हो जाना अपने हस्बैंड के जलने के टाइम पे और उनको जीने का अधिकार नहीं होता था, तो सती प्रथा को बैन किया गया अट्ठारह सौ उनतीस में। राजा राम मोहन राय का इसके अंदर कंट्रीब्यूशन रहा। तो हम वुमेन एजुकेशन को लेकर या महिलाओं की इन कंडीशन को लेकर अलग-अलग लोगों के द्वारा अपना कंट्रीब्यूशन दिया गया है। राजा राम मोहन राय हो गए, पंडित लक्ष्मीबाई जी हो गई एंड ज्योतिबा फुले जी हो गए, अलग-अलग लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है जिन्होंने समाज सुधार के अंदर महिलाओं की शिक्षा, बाल विवाह को ख़त्म करना, विधवा विवाह को यानी कि रीमैरिज एक्ट या, या और विडोज को एंड विडोज को रीमैरिज का राइट्स देना, ये इन सभी बातों पे जोर दिया गया ताकि महिलाओं की कंडीशन में सुधार हो सके। समाज के अंदर जो भी डिस्क्रिमिनेशन है, समाज के अंदर जो भी कुप्रथाएं चल रही थी, जो डिस्क्रिमिनेशन थी, उनको दूर करने, उनको ख़त्म करने के लिए इन्होंने टाइम टू टाइम आवाज़ उठाया, जिससे कि समाज में धार्मिक रूप से जो भेदभाव हो रहा है ये खत्म हो सके और सामाजिक रूप से जो महिला और पुरुष में भेदभाव हो रहा है ये खत्म हो सके, उनके एजुकेशन से ही ये दूर हो सकता है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसमें आपको सिंपल यही बताना। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतंत्र की सफलता में साक्षरता किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, व्याख्या कीजिए। How does literacy Play an important role in the success of a democracy, explain. यानी कि लोकतंत्र की सफलता के लिए यह जरूरी है कि जनता शिक्षित हो। जिस देश की जनता एजुकेटेड होती है वो अपने राइट्स को जानती है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझती है, उनके क्या क्या ड्यूटीज़ हैं, जिससे कि उनको कोई गुमराह ना कर सके और उनको सही इन्फॉर्मेशन मिले और वो शासन प्रशासन यानी कि देश की सरकार से भी क्वेश्चंस कर सके। ठीक है, तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि लोकतंत्र की सफलता में साक्षरता की क्या-क्या भूमिका है। यानी कि लिटरेसी रेट देश की अगर ज़्यादा होगी तो जाहिर सी बात है कि पढ़े लिखे लोग देश की तरक्की में भी अपना कंट्रीब्यूशन देंगे, इससे लोकतंत्र भी मजबूत होगा अगर वो देश की सरकार से क्वेश्चन पूछेंगे। तो डिक्टेटरशिप होने का ताकि देश की सरकार भी डिक्टेटर यानी कि तानाशाही ना बन जाए, अपनी मनमानी ना चलाए हिटलर की तरह। लोकतंत्र और शिक्षा दोनों एक सिक्के के दो पहलू है, एक के बिना दूसरा अधूरा है। अगर लोकतंत्र में कभी भी कमियां बताई जाती है तो उन सब में सबसे प्रमुख कारण शिक्षा का अभाव ही होता है। एजुकेशन ना मिलने की वजह से कई लोग वोटिंग को बहुत हल्के में ले लेते हैं और बिना कुछ सोचे समझे दूसरे के कहने पे वोट डालकर आ जाते हैं। इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा शायद वो समझ भी नहीं पाते हैं। तो शिक्षा ही लोकतंत्र के नागरिकों को जागरूक बनाती है, उनको मजबूत बनाती है और एजुकेट करती है। शिक्षा को सफल बनाने के लिए लोकतंत्र जरूरी है, क्योंकि बिना डेमोक्रेटिक कंट्री के लोगों को सही सही इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी। भारत चाइना थोड़ी है, चाइना के अंदर सरकार का सेंसरशिप होता है, गवर्नमेंट जो चाहेगी मीडिया चैनल्स या टीवी वही दिखाएंगे, बट इंडिया में ऐसा नहीं है। भारतीय लोग सरकार की उन नीतियों की आलोचना भी कर सकते हैं जो पसंद नहीं है उनको, सरकार की कमियां बता सकते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र और शिक्षा दोनों एक दूसरे के बिना अधूरा है। देखो, जॉन डेवी एक पॉलिटिकल थिंकर है, एक राजनीतिक विचारक है। इसके द्वारा ये कहा गया था कि शिक्षा के ना होने से, यानी कि शिक्षा के अभाव में, स्केरसिटी में लोकतंत्र लंगड़ा, निर्जीव और लचीला हो जाएगा। लोकतंत्र के अभाव में शिक्षा सूखी, नीरस और मृत प्राय हो जाएगी, यानी कि शिक्षा का कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा। क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब है लोगों के पास एजुकेशन का राइट होना। डेमोक्रेसी नहीं होगा तो आपके पास ये राइट्स भी नहीं होगा कि आपको एजुकेशन मिल पाए। तो इस कंडीशन में सरकार आपको वही पढ़ने देगी जो सरकार के लिए लाभदायक है, ताकि सरकार के आप अगेंस्ट में खड़े ना हो जाओ भाई। जो डेमोक्रेसी बहुत जरूरी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेनांसा के दौरान चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में सर्वेट्स तथा विलियम हार्वे के योगदान का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the contribution of Servetus and William Harvey in the field of medical science during the Renaissance. Renaissance का मतलब क्या होता है? दुनिया भर के अंदर 1600 के टाइम में क्या हुआ था, नए नए इन्वेंशन होने स्टार्ट हो गए थे, खोज होने स्टार्ट हुए थे, और इन खोजों में साइंस में सबसे बड़ा खोज किया गया था। और इन खोजों में साइंस में, स्पेस में, इकोनॉमिक में, पॉलिटिकल में अलग अलग खोज किए गए, जैसे कि भाप का इंजन जेम्स वॉट के द्वारा, ग्राहम बेल्स के द्वारा टेलीफोन का आविष्कार किया गया। एंड इसी के साथ सर्वेट्स और विलियम हार्वे के द्वारा जो खोज किया गया, इसका भी बहुत बड़ा रोल है। इसकी वजह से विलियम हार्वे को क्या कहा जाता है, father of the circulatory system. जो ह्यूमन बॉडी में यानी कि मानव के शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, यानी कि जिसको फुफ्फुसीय परिसंचरण कहते हैं, इसके बारे में सबसे पहले किसने बताया, विलियम हार्वे के द्वारा ही बताया गया। रक्त हृदय से फेफड़ों तक जाता है और वापस हृदय यानी कि हृदय तक पहुंच जाता है। तो इस तरीके से जो ब्लड का सर्कुलेशन होता है, ये सबसे पहले विलियम हार्वे ने ही बताया हमें, जो कि मेडिकल साइंस में सबसे बड़ा इन्वेंशन था उस टाइम पे। दुनिया भर के डॉक्टर्स को ये पता चल पाया। तो discover of how blood circulation सबसे पहले विलियम हार्वे के द्वारा बताया गया, इसलिए मेडिकल साइंस में सबसे बड़ा इन्वेंशन माना जाता है, इसलिए इनको father of the circulatory system कहा जाता है। क्लियर है यहाँ पे?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता को परिभाषित कीजिए तथा इसके अलग-अलग प्रकारों का उल्लेख कीजिए। यानी कि जो बायोडाइवर्सिटी है, यानी कि बायोडाइवर्सिटी क्या है और इसके कितने टाइप्स होते हैं, ये बताना है आप सभी। देखो जैव विविधता का मतलब क्या हो, पृथ्वी यानी कि इस अर्थ पर, ये जो आप अर्थ देख रहे हो यहाँ पे, इस इंग्लिश वाले में पिक्चर लगाया हुआ है यहाँ पे, पृथ्वी पर पाए जाने वाले जीवों की विविधता, जितने भी जीव पाए जाते हैं अलग-अलग तरीके के होते हैं, उनकी जातियाँ अलग-अलग होती है, एक नहीं अनेक तरह के जीव होते हैं, कोई रंग में, कोई अपने साइज में अलग होता है, है ना। तो किसी निश्चित भौगोलिक एरिया में, यानी कि मान लो एक पर्टिकुलर एरिया है, एरिया में पाए जाने वाले ऑर्गेनिजम्स यानी कि जितने भी जीव हैं, वनस्पति, पेड़ पौधे हैं, इनके अलग-अलग प्रकार हैं, इसी को हम जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी के नाम से जानते हैं। जैसे कि इंसान अपने रंग रूप या साइज में अलग होते हैं, सेम इसी तरीके से उनकी जातियां भी होती है। एंड वनस्पति यानी कि पेड़ पौधे में, यानी ट्रीज में भी, स्पाइसेस में भी, एनिमल्स में भी, सभी में यह डाइवर्सिटी पाया जाता है। जैसे कि इकोसिस्टम भी बैलेंस रहता है। हमारे चारों ओर पाए जाने वाले जीव जंतु, पेड़ पौधे या छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े हो गए, कि भी इतने ज़्यादा स्पाइसेस होते हैं, इतनी प्रजातियां होती है कि एक की एक नहीं अनेक प्रजातियां इन सभी में पाई जाती है। डेफिनेशन की बात करते हैं, बायोडाइवर्सिटी की डेफिनेशन क्या है इसकी बात करते हैं हम। देखो संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ, जिसके बारे में मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया था, यूएनओ के द्वारा इसकी डेफिनेशन दी गई है, जिसको वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद बनाया गया था यूएनओ को, इसके द्वारा इसकी डेफिनेशन दी गई है। क्या कहा इसने, जीव जंतुओं में मिलने वाली विभिन्नता, विषमता तथा पारिस्थितिकी जटिलता को जैव विविधता कहा जाता है। यानी कि biodiversity, biodiversity describe the richness and variety of life on earth, यानी कि अलग अलग वैरायटीज की जो लाइफ है। And it is the most complex and important feature of our planet. Without diversity life would not sustain, यानी कि बिना डाइवर्सिटी के तो लाइफ सस्टेन हो ही नहीं सकती भाई, ठीक है। तो ये जो टर्म है बायोडाइवर्सिटी, ये सबसे पहले 1985 में इंट्रोड्यूस की गई थी एज एन इंपॉर्टेंट रोल के रूप में, क्योंकि इकोसिस्टम के लिए बायोडाइवर्सिटी बहुत जरूरी है। तो कितने प्रकार का होता है आपसे ये भी पूछा गया है। तो ये टोटल तीन टाइप्स का होता है। पहला होता है आनुवंशिक, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी, एंड सेकंड है प्रजातीय विविधता, जिसको स्पेसिस बायोडाइवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। और थर्ड है पारिस्थितिकी तंत्र विविधता यानी कि इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी। तो आनुवंशिक विविधता का मतलब क्या होता है, यानी कि जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है, आप यहाँ पे देख सकते हो, यानी कि जिनमें विभिन्नता, यानी कि जो जेनेटिक है हमारी, हम ये कहते नहीं कि भाई ये मेरी प्रॉब्लम, ये जेनेटिक प्रॉब्लम है। मान लो किसी की बीएड नहीं आती, यानी कि उसके पापा या उसके दादा उनकी बीएड आती ही नहीं होगी, इसलिए उसकी बीएड भी नहीं आती है, तो ये जेनेटिक प्रॉब्लम है। लेकिन आज क्या जेनेटिक होने के बावजूद भी रंग में, ऊंचाई में, फिजिकली बॉडी में, यानी कि बनावट में, या क्या होता है, लोगों के अंदर डाइवर्सिटी पाया जाता है, तो इसी को कहा जाता है जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी। यानी कि एक ही फैमिली में, एक ही खानदान में अलग अलग प्रकार के लोगों को आप देख सकते हो, और खानदान यानी कि पूरी फैमिली को मिलाकर ही पूरी सोसाइटी बनती है, इस तरीके से पूरा स्टेट बनता है। तो एक स्टेट में जो रहने वाले लोग हैं वो फैमिली में बेशक उनकी जेनेटिक एक है, बट फिर भी उनमें डाइवर्सिटी पाया जाता है, यानी कि आपस में अपने अलग अलग हैं, अपने रंग को लेकर, अपनी ऊंचाई, अपने हाइट्स को लेकर। किसी की हाइट बहुत कम रह जाती है, घर में काफी लंबा हो जाता है, फिर आसपास वाले बोलते हैं अरे यार ये छोटा रह गया, ये आपका लड़का इतना लंबा कैसे निकल गया भाई, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। तो ये जेनेटिक है बट घर के अंदर भी डाइवर्सिटी पाया जाता है, तो इसको बोलते हैं जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी। क्लियर है। नेक्स्ट क्या है, प्रजातीय विविधता यानी कि स्पेसीज बायोडाइवर्सिटी। इसमें क्या होता है, इसमें प्रजातीय विविधता का अर्थ है विशेष क्षेत्र में रहने वाली प्रजातियों की अनेक रूपता, यानी कि एक ही क्षेत्र में रहने वाले ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिसमें डाइवर्सिटी पाया जाता है, यानी कि है तो वो एक ही जगह पर, लेकिन फिर भी वो अपने प्रकार में, अपने साइज में एंड अपने बनावट में अलग-अलग हैं, इसलिए इनको प्रजातीय विविधता यानी कि स्पेसीज बायोडाइवर्सिटी कहा जाता है। ठीक है, यानी कि एक ही जाति में अलग-अलग प्रजाति के लोग, इसलिए इनको स्पेसीज बायोडाइवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। हम कहते हैं कि ये जो जीव है ये इस प्रजाति का है और इसी प्रजाति के सारे जीव ये चले आ रहे हैं, तो इस तरीके से ये सारे स्पेसीज बायोडाइवर्सिटी में आते हैं। नेक्स्ट पारिस्थितिकी तंत्र विविधता यानी कि इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी। इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है, यानी कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं, कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जो बाकी के एरियाओं से बिल्कुल अलग होते हैं। जैसे कि कुछ एरिया में सिर्फ जंगल पाया जाता है, घास के मैदान ज़्यादा होते हैं, रेगिस्तान यानी डेजर्ट, झील यानी लेक्स होते हैं, पाउंड्स यानी कि नदियाँ होते हैं, रिवर्स होते हैं। तो कुछ एरिया में ज़्यादा होते हैं, कुछ एरिया में ऐसे होते ही नहीं है। अपने आप में ये काफ़ी डाइवर्सिटी है, कुछ एरिया में ये है, कुछ एरिया में नहीं है। इस तरीके से इकोलॉजिकल रूप से भी एरियाज आपस में डिवाइडेड है। क्लियर है। तो अगर एग्जाम्पल के लिए बात करें तो भारत का जो वेस्टर्न पार्ट है उसमें आप देखोगे कि डेजर्ट काफ़ी है, डाइवर्सिटी पाया जाता है वहाँ पे, क्योंकि इसमें वन परिस्थितिकी तंत्र की विविधता है। वहाँ पे घास के मैदान दिखेंगे आपको, झील परिस्थितिकी तंत्र दिखेंगे, नदियाँ दिखेंगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन घनत्व को परिभाषित कीजिए। जन घनत्व को प्रभावित करने वाले प्राकृतिक कारकों की व्याख्या कीजिए, यानी कि define density of population, explain the physical factors affecting the density of population. यानी कि एक एरिया में कितने लोग रहते हैं इसको तो हम जन घनत्व कहते हैं। यानी कि एक एरिया की जो डेंसिटी है आखिर वो ज़्यादा क्यों रहती है, इसके फैक्टर्स बताने हैं। तो सबसे पहला फैक्टर है वो है क्लाइमेट, यानी जिस एरिया के अंदर क्लाइमेट नॉर्मल पाया जाता है वहाँ की जनसंख्या ज़्यादा ही होती है। लेकिन जो एरिया काफ़ी ठंडा है, बहुत ज़्यादा ही ठंडा है, मतलब कि लोगों के रहने के लायक भी नहीं है, फिर भी कुछ लोग वहाँ पे रहते हैं, इसलिए वहाँ की जनसंख्या पॉपुलेशन कम ही होती है। ठीक है। एंड नेक्स्ट क्या है, मिट्टी का उपजाऊपन। जहाँ की मिट्टी काफ़ी फर्टाइल होती है, जहाँ की मिट्टी काफ़ी उपजाऊपन होती है, जहाँ पे फसल उगाया जा सकता है, जहाँ पे भोजन, वस्त्र, आवास ईजिली लोगों को मिल जाएगा, फैसिलिटी यहाँ पे होती है जहाँ की, तो वहाँ की पॉपुलेशन भी ज़्यादा होती है। बट जहाँ पे ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं होती है वहाँ की पॉपुलेशन भी कम होती है। नेक्स्ट क्या है, जल आपूर्ति। जिस जगह पे पानी की उपलब्धता होगी, जहाँ पे लोगों को पीने का पानी मिल जाएगा, वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, वहाँ की पॉपुलेशन की डेंसिटी ज़्यादा होगी। बट जहाँ पे ऐसा नहीं है, इसके ठीक अपोजिट वहाँ की पॉपुलेशन कम होगी। नेक्स्ट है खनिज पदार्थ, यानी कि ऐसी जगह जहाँ खनिज पदार्थ की उपलब्धता होती है वहाँ की जनसंख्या भी ज़्यादा होती है, और जहाँ पे ऐसा नहीं है वहाँ की पॉपुलेशन कम होती है। यानी कि रिसोर्सेज लोगों को अट्रैक्ट करती है, अपने पास रहने के लिए मजबूर करती है, और ऐसा ना होने से लोग जगह को छोड़कर कहीं और शिफ्ट हो जाते हैं। तो ये चीज़ आपको बताना है, डेंसिटी ज़्यादा होने का रीज़न क्या होता है, रिसोर्सेज, चाहे मिनरल रिसोर्सेज हो, फर्टाइल सोल होनी चाहिए, एंड वाटर, टोपोग्राफी, क्लाइमेट, इन सब का काफ़ी इंपैक्ट होता है। क्लियर है यहाँ पे। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंग अनुपात को परिभाषित करें। भारत में लिंग अनुपात प्रतिकूल क्यों है?
Define sex ratio, why is the sex ratio unfavourable in India. देखो सेक्स रेशियो का मतलब क्या होता है, एक हज़ार पुरुष पर, यानी कि एक हज़ार अगर मेल एक जगह पर रह रहे हैं, पुरुष रह रहे हैं, तो इनके मुकाबले महिलाओं की संख्या कितनी है। तो लिंग अनुपात का अर्थ है प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। तो 2011 की सेंसस यानी कि जनगणना के अकॉर्डिंग भारत में एक हज़ार पुरुषों पर 940 ही महिलाएं हैं। तो भारत की जो लिंग अनुपात है वो डिसबैलेंस है, आखिर क्यों है ये? तो भारत में घटते लिंग अनुपात के कुछ कारण हैं, वो सारे आपको यहाँ पे फैक्टर्स बताने। सबसे पहला है लिटरेसी लेवल, यानी कि the low literacy levels in India specially in rural areas is a major factor responsible for low female sex ratio, यानी कि छोटे परिवार के मानदंड भी यहाँ पे आपको ध्यान रखना। यानी कि लिटरेसी रेट की वजह से भी सभी चाहते हैं कि हम लड़कियों को पैदा ना करें, एबॉर्शन करवा लेते हैं बीच में ही, लड़कियाँ चाहते नहीं है, दहेज देना पड़ेगा, मेंटलिटी कुछ ऐसी है। देश के अंदर इसमें सुधार हुआ है बट अभी भी काफ़ी सुधार होना जरूरी है। कई गाँवों के इलाकों में ऐसा देखा जाता है। छोटे परिवार के मानदंड, कई युवा जोड़े दूसरा बच्चा नहीं चाहते क्योंकि समाज का मानना है कि अगर एक बच्चा हो गया वो भी लड़का हो गया तो दूसरा बच्चा क्यों करना भाई। कभी कभार ऐसा भी होता है कि लड़की पहली हो गई तो सोचते हैं कि दूसरे में लड़के हो जाएंगे भाई, नहीं भाई फिर भी लड़की हो गई। अब सोचते हैं कि तीसरा लड़का हो जाएगा, फिर भी लड़की हो गई। इस उम्मीद में बच्चे करते चले जाते हैं कि लड़का होगा। ऐसे में कई फैमिली के अंदर तीन चार पाँच छः लड़कियां हो जाती है और ऐसा देखा भी जाता है। बट लड़कों के केस में ऐसा नहीं है। अगर एक या दो लड़का हो गया तो पेरेंट्स ये डिसाइड कर लेते हैं कि अब हमें चाहिए नहीं है बच्चा, लड़की नहीं भी होगी तो चलेगी। इसी वजह से जो सेक्स रेशियो है ये घटता चला गया, ठीक है, ये एक रीज़न है। एंड दहेज की आदत की लोकप्रियता, दहेज की जो प्रथा है ये लोगों के मन में अभी भी है, लड़की होगी दहेज देना पड़ेगा, तो डोरी सिस्टम को ख़त्म करना ज़रूरी है। लोग पढ़ लिख कर भी दहेज मांगेंगे तो कैसे काम चलेगा, यानी कि लोगों में अवेयरनेस होना ज़रूरी है। धार्मिक तथा सांस्कृतिक विश्वासों की वजह से भी केवल बेटा ही अपने माता पिता को संतुष्ट रख सकता है, उनका देखरेख कर सकता है, बेटा ही परिवार का वारिस होगा, वही आगे बढ़ाएगा। इसी वजह से जो लड़कियों का रेशियो है ये कम भी हुआ है, ठीक है। एंड आर्थिक कारण, ऐसा माना जाता है कि लड़कियों पर ज़्यादा खर्चा आएगा, लड़कियों को शादी करके कहीं भेजना ही है, दूसरे गांव जाना है, क्यों लड़कियां पैदा करना है, तो इसी बोझ की वजह से कहीं ना कहीं जो लड़कियों की सेक्स रेशियो वो कम पाई जाती है। जागरूकता का अभाव, लोगों में जागरूकता फैलाना बहुत ज़रूरी है। बेटा हो या बेटी हो सब बराबर है। ऐसे कई घर होते हैं जहाँ पे कोई बेटा नहीं होता, सिर्फ बेटियाँ ही होती है। क्या उस घर का कोई नहीं होता? वो बेटियाँ बेटों से कम नहीं होती, जो अपने घर और अपने पेरेंट्स की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझती है। ऐसे लोगों का हमें हौसला बढ़ाना चाहिए। कभी भी ये नहीं कहना चाहिए कि बेटे नहीं हो तो बेटियाँ कुछ नहीं कर सकती। देखो भगवान के द्वारा बेटियाँ सभी को नहीं दिया जाता, जिसको दिया जाता है वो किस्मत वाले होते हैं। बस ज़रूरत है तो समाज को अपनी मेंटलिटी चेंज करने की। शिशु लिंगानुपात को प्रभाव, यानी कि जिस तरीके से हमने भी देखा, इसी वजह से हमारा जो सेक्स रेशियो महिलाओं का वो घटता चला गया, जिसमें मेंटलिटी को चेंज करने की ज़रूरत है और लड़के और लड़कियों में जो भेदभाव होता है ये ना हो, तभी हमारा जो सेक्स रेशियो वो ठीक रहेगा, कम से कम बैलेंस तो रहे, ठीक है। भारत में जलवायु परिवर्तन किस प्रकार कृषि को प्रभावित करता है? How does climate change affect agriculture in India. देखो जब भी क्लाइमेट चेंज होता है तो इससे एग्रीकल्चर पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। जैसे कि कई सारे ऐसे कीट होते हैं, कई छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो हमारी क्रॉप्स के लिए हार्मफुल होते हैं, वो क्रॉप्स तक खराब कर देते हैं। नेक्स्ट है वर्षा के पैटर्न में बदलाव।
जब भी बेमौसम बारिश होती है इससे भी क्रॉप्स पर निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, प्रोडक्शन में कमी होनी स्टार्ट हो जाती है एंड कृषि योग्य जो भूमि है उनकी कमी हो जाती है एंड एवरेज जो टेम्परेचर है इसमें भी इंक्रीजमेंट होता है, यानी कि औसत तापमान में वृद्धि होने से जो हमारे फसल उस पर भी निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। जैसे गेहूँ, सरसों, जौ, आलू आदि इन फसलों को कम तापमान की आवश्यकता होता है, बट ज़्यादा तापमान हो जाने से ऐसे फसलों को नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है और इनके फसलों का नुकसान हो जाता है। और इस तरीके से जलवायु परिवर्तन दुनिया के सामने सबसे बड़ी समस्या है। ग्लोबल वार्मिंग के दिन प्रतिदिन बढ़ते रहने से हमारे लिए ही खतरा है और इंसानों को आतंकवाद से भी ज़्यादा खतरा क्लाइमेट चेंज से है, क्योंकि ये जब भी आता है तबाही लेकर आता है और इंसान को इसलिए इन्वायरमेंट को बैलेंस रखना होगा, पॉल्यूशन कम करना होगा, पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डाक तथा टेलीफोन सेवाओं के महत्व का वर्णन कीजिए। Describe the importance of postal and telephone service in India. देखो भारत के अंदर डाक तथा टेलीफोन सेवाओं के महत्व के बारे में बताना है। देखो पहले क्या होता था, आपने मैंने प्यार किया मूवी में देखा होगा, कबूतर से अपनी चिट्ठी को भेज दिया जाता था, कहीं भी भेजना होता था। इसके बाद रिटर्न कस्टम चल गया, यानी कि अपने संदेशों को लिख कर पेपर पे उसको डाक के द्वारा भेज दिया जाता था, इसको ही डाक सेवाएं कहा गया। तो डाक व्यवस्था की शुरुआत होना भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि डाकघर से रुपए भेजने के लिए, पार्सल पहुंचाने के लिए, बैंकिंग, बीमा, तमाम सुविधाएं भी लोगों को मिलनी स्टार्ट हो गई। दूरभाषा और टेलीफोन के आविष्कार हो जाने से एक जगह पे लोग रह कर भी दूसरी जगह से बात करके अपनी सूचनाओं को पहुंचा दिया करते थे, तो इससे काफ़ी ज़्यादा सहूलियत हुआ था। बट आज तो आपको पता है कि इंटरनेट की जो रेवोल्यूशन आई है इसने पूरी दुनिया को ही चेंज कर दिया है। एंड भारत में डाक सेवा का महत्व क्या है? देखो संचार का सस्ता साधन है ये, क्योंकि डाक व्यवस्था सिर्फ पोस्टल सर्विस नहीं देता, ये बैंकिंग सर्विस भी देता है। लोग इसमें पैसे भी डिपॉजिट करवाते हैं, क्रेडिट भी करते हैं, अपना अकाउंट खुलवाते हैं, एफ डी भी खुलवाते हैं। तो डाक सर्विस का पहले बहुत इंपॉर्टेंट रोल हुआ करता था, आज भी रोल है, बट पहले ज़्यादा हुआ करता था। आज तो काफ़ी सारे गवर्नमेंट प्राइवेट फैसिलिटीज़ भी लोगों को मिलनी स्टार्ट हो गई है। बचत का प्रोत्साहन, लोग पहले क्या करते थे, अपनी सेविंग को डाकघर में बैंक अकाउंट के अंदर जमा करवा दिया जाता था, डिपॉजिट करवा दिया जाता था, क्योंकि डाकघर के अंदर बैंकिंग सर्विस भी लोगों को प्रोवाइड की जाती थी। एंड कम दर पर धन को सुरक्षित रूप में भेजना, यानी कि बहुत कम चार्जेस लिया जाता था डाकघर के द्वारा और मनी ट्रांसफर कर दिया जाता था, तो लोगों को इससे काफ़ी सुविधा मिलती थी, व्यापार को बढ़ावा मिलता था इससे। टेलीफोन सेवा का महत्व बहुत तेज़ी से बढ़ता चला गया और लोगों के अंदर ये काफ़ी प्रचलित हुआ, क्योंकि टेलीफोन के आ जाने से पर्सनल लाइफ में भी सुविधाएं मिली और ट्रेड एक्टिविटीज़ के अंदर भी लोगों को काफ़ी इससे फायदा हुआ। तो इस प्रकार से टोटल मैंने आपको इस पूरे बुक से 56 क्वेश्चन निकाल कर समझाया है, जो आपका पूरा सिलेबस कवर करता है।
आई होप मैंने आपको जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं विद आंसर के साथ आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी है। वीडियो के अंदर जो भी मैंने आपको क्वेश्चन समझाया है इसकी फ्री लिंक नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उस पर क्लिक कीजिए, उन क्वेश्चंस को जस्ट रीड कर लीजिए। Paid नोट्स भी दिया गया है। ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन होना चाहते हो तो प्लीज़ ज्वाइन हो जाना, ताकि आने वाले टाइम में आप सभी की प्रिपरेशन मैं इसी तरीके से करवा सकूँ। इस वीडियो के अंदर जितने भी मैंने क्वेश्चंस बताए हैं वो सभी एक्यूरेट क्वेश्चन है, रिसर्च करके बनाया गया है, जो आप सभी के काम आने वाला है। मेहनत को सफल बनाएं, वीडियो को लाइक करके सभी जगह शेयर करें। ये वीडियो कैसे लगी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलना, ताकि ऐसे वीडियोस बनाने से पहले मैं मोटिवेट जरूर हो जाऊँ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।